Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और हिस्ट्री की अपनी सीरीज में आज हम एक और टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे quit india movement के बारे में। सो, bharat chhodo andolan के सभी पक्षों को आज हम समझने की कोशिश करेंगे, पूरा एनालिसिस करेंगे quit india movement का। लेकिन आज के सेशन को शुरू करने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि अगर उन्होंने प्रीवियस सेशंस अभी तक नहीं देखे हैं, सो quit india movement को समझने के लिए उन्हें पहले प्रीवियस सेशन पढ़ना पड़ेगा। उन्हें इंडिविजुअल सत्याग्रह, क्रिप्स मिशन क्यों फेल हुआ, वो सारी चीज़ें जाननी पड़ेंगी। सो मेक श्योर आप पिछला सेशन ज़रूर देखें। अगर आपने अभी तक मेरे पिछले सेशंस को नहीं देखा है, सो मेरी पूरी प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे जो पिन्ड कमेंट है उसमें सबसे आखिरी में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा आपको। उस लिंक के माध्यम से आपको पूरा का सारे सेशंस आपको मिल जाएंगे अभी तक जितने भी मैंने अपलोड किए हैं, राइट। सो उन्हीं सारे सेशंस को देखिएगा, पिछली पूरी स्टोरी जो है वो प्रिपेयर करते हुए चलिए, क्योंकि जैसा कि मैंने हमेशा से बोला ही है कि हम सभी फैक्ट्स को तो इकट्ठा कर ही रहे हैं और सारे के सारे कॉन्सेप्ट हम प्रिपेयर करते जा रहे हैं, क्योंकि factual as well as conceptual knowledge दोनों को जोड़कर हमें चलना है, ताकि किसी भी तरह का क्वेश्चन अगर आपके सामने आए तो आप उसके साथ डील कर सकें। उसके अलावा आपको टॉपिक कैसा लगता है, जो भी सवाल मैं पूछूंगा उन सबको आपको कमेंट के माध्यम से नीचे मुझे बताना है, राइट। अपना ओपिनियन भी देना है, मुझे फीडबैक भी प्रोवाइड करना है, प्लस जो क्वेश्चंस मैं पूछता हूं उनके जवाब तो आपको देने हैं ही, राइट। और खाली हाथ मत बैठिएगा, नोट्स बनाइए प्रॉपर। मैं यहाँ पर जो है वो कीवर्ड्स हाईलाइट कर दे रहा हूँ, उसके अराउंड सेंटेंस फॉर्मिंग आपको करनी ही है, राइट। और उसके अलावा अगर आप सीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या अगर आप चाहते हैं कि आपको एक थॉरो कोर्स जो है वो अवेलेबल हो, तो studyiq की लर्निंग एप्लीकेशन का लिंक भी नीचे आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा। उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए अपने एंड्रॉइड डिवाइस पर और एक पूरा थॉरो कोर्स सीएससी के लिए अवेलेबल है। एंड फॉर दैट मैटर किसी भी गवर्नमेंट जॉब एग्जामिनेशन के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो उस एप्लीकेशन पर बहुत सारा मटीरियल, मटीरियल अवेलेबल है। Make sure you check that out. So शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। आज हम पढ़ेंगे quit india movement को। सो, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर सबसे पहले quit india movement में सबसे पहली चीज हमें समझनी है, why start a struggle now, कि अब जो है वो स्ट्रगल क्यों शुरू किया जाए। ठीक है, क्रिप्स मिशन जो है वो फेल हो चुका है 1942 में। क्रिप्स, स्टैफर्ड क्रिप्स आया भारत में और पॉलिटिकल डेडलॉक हो गया, ठीक है। और फाइनली जो वार्ता है, फाइनली जो नेगोशिएशंस हैं वो टूट गई। नेगोशिएशंस तो हो ही नहीं रही थी, राइट। स्टैफर्ड क्रिप्स को बोला गया था कि टेक इट और लीव इट ऑफर आपको जाकर देना है, ठीक है। तो हमें पता था कि स्टैफर्ड क्रिप्स जो है वो लिबरल है और जो पीछे कंजर्वेटिव बैठे हैं जैसे चर्चिल है, लिनलिथगो है, ठीक है, तो ये कभी पास होने ही नहीं देंगे।
क्रिप्स मिशन को। क्यों? क्योंकि जैसे कि चर्चिल ने अपने स्टेटमेंट में कहा है कि मेरे जीते जी जब तक मैं ऑफिशियल कैपेसिटी में हूं, मैं ब्रिटिश डोमिनियंस को लिक्विडेट नहीं होने दूंगा, यानी ब्रिटिश एम्पायर को लिक्विडेट नहीं होने दूंगा, यानी कि हम भारत को नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। सो ऐसे में क्रिप्स मिशन आता है, क्रिप्स मिशन फेल हो जाता है। सो अगर आपने क्रिप्स मिशन नहीं देखा है तो पिछला जो टॉपिक है उसको देखिए, उसमें मैंने अगस्त ऑफर, इंडिविजुअल सत्याग्रह, क्रिप्स मिशन समझाया है और उससे पहले की घटनाएं पूरी की पूरी हमने कवर कर दी हैं, पूरा का पूरा 1930 का दशक। So make sure you watch all those sessions, बहुत जरूरी है पिछले सेशंस कवर करने के लिए। उससे पहले मैंने सोशियो कल्चरल रिफॉर्म्स वो सारी चीजें कवर करा दी हैं, सो मेक श्योर आप उन सेशंस को देखिए। सो, यहां पर मैंने आपको बोला था रामगढ़ के सेशन में गांधी जी को बोला गया कि आपको अब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लीड करना है। गांधी जी ने बोला कि अभी जो है वो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लाने का समय नहीं है, यानी मास एजिटेशन लाने का समय नहीं है, हमें कोई और नया तरीका अपनाना पड़ेगा जिससे जिससे जनता को हमें सप्रेस करने का बहाना भी ना मिले, प्लस ज्यादा से ज्यादा, नॉट जनता बट सरकार, राइट, सरकार को हमें सप्रेस करने का बहाना भी ना मिले और ज्यादा से ज्यादा जनता को हम इकट्ठा कर ले। तो गांधी जी ने यहां पर एक बहुत नायाब तरीका निकाला, दैट इज इंडिविजुअल सत्याग्रह, कि जो लीडर्स हैं, पॉलिटिकल लीडर्स हैं, वो अपनी अपनी लोकेलिटी में जहां जहां से वो बिलोंग करते हैं, इस इंपीरियलिस्टिक वॉर जो चल रही है यूरोप में, इसके खिलाफ भाषण देना शुरू करें। सभी इंपीरियलिस्टिक सरकारों के खिलाफ भाषण देना शुरू करें, विश्व युद्ध के खिलाफ जो है वो लोगों को जागरूक करना शुरू करें। विश्व युद्ध की वजह से जो प्रेस या जो सिविल लिबर्टीज को रोक दिया गया है भारत में अंग्रेजी सरकार द्वारा, उसके खिलाफ सत्याग्रह करना शुरू करें। सिविल डिसोबीडियंस करना है आपको, लेकिन अभी सिविल डिसोबीडियंस जो है वो आपको बॉयकॉट लेवल तक नहीं करना है, राइट। अंग्रेजी सर्विसेज, पिकेटिंग वगैरह वो सब नहीं करनी, अंग्रेजी सर्विसेज को ना नहीं बोलना है। अभी बोला गया कि रुको, वो लेवल आएगा, लेकिन पहले जनमत इकट्ठा कर लो। फिर साथ में मैंने आपको समझाया था कि दिल्ली चलो क्या है, दिल्ली चलो का स्लोगन क्यों आया। ऐसे ऐसे प्रोटेस्टर्स को बोला गया अगर आपको अरेस्ट नहीं किया गया है, अगर तो आपको अरेस्ट कर लिया तो बहुत अच्छी बात है, जेल जाओ और अपने साथ ज्यादा से ज्यादा लोगों को बोलो कि जेल भरो, ठीक है। दूसरी बार, दूसरी बात, अगर आपको अरेस्ट ना किया जाए तो अपने साथ जनता को इकट्ठा करो और दिल्ली की तरफ आइए, प्रेशर डालिए अंग्रेजी गवर्नमेंट पर। और इससे अंग्रेजी गवर्नमेंट कंफ्यूज हो गई कि हम इनको किस चार्ज पर अरेस्ट करें, ये सिविल डिसोबे तो कर ही नहीं रहे हैं, मतलब उस लेवल का सिविल डिसोबे नहीं कर रहे हैं जिस चीज के लिए अंग्रेजी सरकार प्रिपेयर्ड थी, क्योंकि from the very commencement of world war British government was prepared to suppress Indian nationalist. British government अपनी तरफ से प्रिपेयर्ड थी कि इंडियन नेशनलिस्ट जो है वो इस विश्व युद्ध का फायदा उठाकर किसी तरीके का मास मूवमेंट करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि एक दशक जो है वो बीत गया है लोगों को जोड़ते जोड़ते, और जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है वहां पर जो है वो कांग्रेस के लीडर्स ने काफी जो है वो काफी जो है वो पॉजिटिव एटीट्यूड जनरेट कर लिया है अपने प्रति, और काफी सपोर्ट जो है वो कांग्रेस को है। भले ही कांग्रेस डिसऑर्गेनाइज्ड है लेकिन सपोर्ट भी बहुत है।
ठीक है, ऐसे में अंग्रेजी सरकार पूरी तरह प्रिपेयर्ड थी और गांधी भी पूरी तरह प्रिपेयर्ड थे कि अंग्रेजी सरकार को बहाना देना ही नहीं है हमें सप्रेस करने का। इसीलिए इंडिविजुअल सत्याग्रह, इसीलिए सुभाष बोस के जो सुभाष बोस जो प्रेशर डाल रहे थे कि मास मूवमेंट लाइए और मेरे तरीके से जो है वो मास मूवमेंट को लाइए, गांधी जी ने उसका सिरे से अपोज किया कि नहीं, तुम्हारे तरीके से मास मूवमेंट हम नहीं लाएंगे, हम अपना एक अलग तरीका, मेरा खुद की स्ट्रेटेजी होगी। क्योंकि गांधी जी को पता था कि अगर हमने हल्का सा भी वायलेंट मास मूवमेंट किया तो अंग्रेजी सरकार तो बहाना ढूंढ रही है कि कब जो है वो एयरफोर्स के जेट्स ऊपर से जाएं और वो मशीन गन से फायर करें, क्योंकि हम पे वो अगर बैनर लगा दिया उन्होंने प्रो जर्मनी प्रो जापानीज का, तो वो अगर हमारे ऊपर आर्मी का भी यूज करते हैं तो जस्टिफिकेशन उनके पास तैयार है। ठीक है, सो यहां पर गांधी जी इस तरह का रिस्क लेने को भी तैयार नहीं थे, इसीलिए उन्होंने इंडिविजुअल सत्याग्रह निकाला। लेकिन 40 से 41 और फिर 42 आते आते अब धीरे धीरे कांग्रेस भी गांधी के ऊपर प्रेशर बनाने लगी कि गांधी जी अब आपको मास जो है वो मूवमेंट करना शुरू कर देना चाहिए। और यहां पर गांधी जी को भी लग गया कि नहीं, अब जो है वो पक चुका है माहौल, लोग जो है वो जागरूक हो चुके हैं, इंडिविजुअल सत्याग्रह ने अपना काम कर दिया है। और विश्व युद्ध के दौरान जो भुखमरी फैली है, क्योंकि युद्ध होता है तो मार्केट में इन्फ्लेशन आ जाता है, जितना भी भारत से प्रोड्यूस हो रहा है वो सब सैनिकों को फीड करने के लिए जा रहा है। भारत में भुखमरी, अकाल का जो है वो, जो भारत का ईस्ट वाला पार्ट है वहां पर अकाल की बहुत बुरी हालत है, क्योंकि वहां पर पॉपुलेशन डेंसिटी भी बहुत ज्यादा है। और प्लस जापान जो है वो रंगून तक पहुंच गया, तो साउथ ईस्ट एशिया से जो आ, मतलब जितना भी अनाज आता था बंगाल के लिए वो सब रुक गया, तो that means वहां पर जो है वो अकाल की सिचुएशन भी बनी। ठीक है, तो बन रही है, 43 में अकाल आया था, लेकिन उस तब भी जो है वो सिचुएशन उसी तरफ बढ़ रही थी। ठीक है, मार्केट में दाम जो है वो जो बेसिक कमोडिटीज है उनके बहुत ज़्यादा थे, कमाई बिल्कुल कम थी, रोष बढ़ा हुआ था, वॉर का माहौल था, सिविल लिबर्टीज, सिविल लिबर्टी मतलब कहने का मतलब अगर आप बाहर भी निकल रहे हैं ना, मार्शल लॉ नहीं लगा था लेकिन सिचुएशन वैसी थी, मार्शल लॉ लगाने की जरूरत ही नहीं थी, सड़कों पर आर्मी आ चुकी थी, सारी की सारी सिविल लिबर्टीज जो है वो छीन ली गई थी। ऐसे में अब जो है वो एक मास मूवमेंट लाने का समय आ गया था, क्योंकि जनता तैयार थी और इसीलिए quit india movement लाया गया। तो आइए देखते हैं सबसे पहले इन कुछ पॉइंट्स के माध्यम से कि फॉर्मली हम देख लेते हैं क्या क्या कारण रहे quit india movement क्यों लाया गया, राइट। तो सबसे ही पहला पॉइंट देखिएगा, The failure of Cripps mission to solve the constitutional deadlock exposed Britain's unchanged attitude on constitutional advance and made it clear that any more silence would be tantamount to accept, accepting the British right to decide the fate of Indians without consulting them.
क्रिप्स मिशन फेल हो चुका था, यहां से क्लियर हो गया था कि अंग्रेजी सरकार चाहती ही नहीं है कि किसी तरह का जो है वो एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट भारत में एस्टेब्लिश हो। क्यों? अगर अंग्रेजी सरकार चाहती तो क्रिप्स के माध्यम से भारत में कुछ जो है वो नेगोशिएशंस कर सकते थे, लेकिन उन्होंने टेक इट और लीव इट ऑफर दिया ही इसलिए था क्योंकि वो जानते थे कि भारतीय इसे रिजेक्ट कर देंगे, और भारतीयों ने किया भी। पॉलिटिकल डेडलॉक आ गया और अब यहां पर एक मास मूवमेंट लाने की जरूरत थी, क्योंकि अगर नहीं लाते तो जनता में यह मैसेज जाता कि जो पॉपुलर नेशनलिस्ट लीडर्स हैं वो अंग्रेजी, अंग्रेज जो कह रहे हैं उनकी बातों में आ गए और उनकी बात जो है वो उन्होंने मान ली, यानी कि ससीड कर, असीड कर दिया किसने, पॉलिटिकल लीडर्स ने। तो यहां पर जो है वो अब एक पॉपुलर ओपिनियन बनता जा रहा था कि हमें अब मूवमेंट चाहिए, हमें अंग्रेजी सरकार को जवाब अब देना ही पड़ेगा, पहली चीज। दूसरा पॉइंट देखिए, There was a popular discontent because of rising prices and shortage of rice, salt, etc., and because of factors such as commandeering of boats in Bengal and Orissa. There were fears of Britain following a scorched earth policy in Assam, Bengal and Odisha against possible Japanese advance. 1942 तक जापान आ गया था म्यांमार तक, यानी बर्मा तक, राइट। रंगून है फॉल, रंगून जो है वो अंग्रेजों के हाथ से निकल गया था। साउथ ईस्ट एशिया से अंग्रेज जो हैं वो अपनी कॉलोनीज को खाली कर रहे थे। वहां से जितने भी वाइट्स हैं ना, जितने भी अंग्रेज हैं, उनको यूरोप बुलाया जा रहा था और साउथ ईस्ट एशिया के लोगों को उनके, उनके भागे के भरोसे छोड़ दिया गया था, जापानियों के हाथ में छोड़ दिया गया था। और फिर जापानीज ने बहुतों को मारा भी वहां पर, ठीक है। प्लस जापानीज ने जितना भी प्रोडक्शन है क्रॉप का वो सब अपने कंट्रोल में ले लिया। भारत में जो है वो चावल नहीं पहुंच रहा वहां से, ठीक है। और इससे हुआ क्या, भारत में राशन का दाम जो है बहुत ज्यादा बढ़ गया, लोगों में भुखमरी बढ़ने लगी। प्लस तीसरी चीज ये कि जब क्रिप्स मिशन क्यों भेजा गया था, क्योंकि चर्चिल ने ब्रिटेन के राजा को कह दिया था, जॉर्ज फिफ्थ को, कि देखिए हमारे हाथ से ऐसा ना हो कि भारत निकल जाए, ठीक है, तो कुछ ना कुछ आपको जल्द से जल्द करना पड़ेगा। इसका मतलब ये कि अंग्रेजी सरकार अब यहां पर बहुत ड्रास्टिक मेजर्स लेने को तैयार थी, जिसको स्क्रॉच अर्थ पॉलिसी कहा गया, जिसके तहत करना ये होता है, स्क्रॉच अर्थ पॉलिसी का मतलब ये होता है कि अपनी उन सारी प्रॉपर्टीज को डैमेज कर दो जिसका दुश्मन इस्तेमाल कर सके। दैट मीन्स अगर जापान असम के रास्ते, बंगाल के रास्ते भारत में एंटर भी करता है, तो असम बंगाल में जितनी भी ब्रिटिश पोजेशंस हैं जिसका इस्तेमाल कर सकता है जापान, यानी कि सारी की सारी कम्युनिकेशन की लाइन, सारी की सारी ट्रांसपोर्टेशन की लाइन, सभी ब्रिजेस, सभी सड़कें, सारी मार्केट्स, सबको जो है वो तबाह कर दिया जाएगा। सारे बैंक, सारा सिस्टम जो है वो बंगाल का, बिहार का तबाह कर दिया जाएगा, ताकि उस रास्ते से आगे बढ़ ही ना सके जापान। इसको कहा जाता है स्क्रॉच अर्थ पॉलिसी। बहुत बार विश्व युद्ध के दौरान इस्तेमाल की गई है, यानी कि अपने ही पूरे के पूरे शहरों को ध्वस्त कर दिया गया है।
ताकि दुश्मन उन रिसोर्सेज का इस्तेमाल ना कर सके। जंगलों में आग लगा दी जाती थी, सारे कम्युनिकेशन लाइंस को तोड़ दिया जाता था, सारे ट्रांसपोर्टेशन लाइंस को तबाह कर दिया जाता था, ठीक है। सो इससे जो है वो दुश्मनों के लिए हर्डल्स बढ़ जाती थी। तो आप ये मान सकते हैं कि अगर मान लीजिए कोई सामने से सेना आ रही है और आपने लंबी सी खाई खोद दी उनके लिए, दिस इज स्क्रॉच्ड अर्थ, मतलब अर्थ को खोद दिया है ना, वो पार नहीं कर सके, खाई खोद देना। सो ये पॉलिसी जो है वो अंग्रेज अपना सकते थे, भारतीय इस चीज से डरे हुए थे, क्योंकि जापानीज जिस अग्रेशन से आगे बढ़ रहे थे तो कांग्रेस और गांधी जी को भी लगा कि अब वो समय आ गया है कि हमें जो है वो मुद्दा अपने हाथ में ले लेना चाहिए, ताकि अंग्रेज ऐसा ना हो जिस तरह वो साउथ ईस्ट एशिया से भाग गए उसी तरह वो भारत से भी भाग जाए और हम जापानियों के कंट्रोल में आ जाए। इसलिए हमें जापानियों से लड़ने के लिए भी जनता को तैयार करना है, क्योंकि वो भी एक पॉसिबिलिटी बन रही है कि अंग्रेजी सरकार तो भाग जाएगी और भारतीयों को जापानियों के हाथ में छोड़ दिया जाएगा, तो भारतीयों को तैयार करना है जापानियों से लड़ने के लिए। एक ये कंडीशन भी थी कि quit india movement या एक बड़ा मास स्ट्रगल आना जो है वो बहुत अनिवार्य था, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। News of reverses suffered by British in South East Asia. Reverses suffered मतलब साउथ ईस्ट एशिया से अंग्रेज जो हैं वो रवाना हो रहे थे वापस, ठीक है। And an imminent British collapse enhanced popular willingness to give expression to discontent. The Japanese troops were approaching the borders of India. Popular faith in the stability of British rule was low, that people were withdrawing deposit from banks and post offices. अंग्रेजी बैंक्स, अंग्रेजी पोस्ट ऑफिसेज में जो डिपॉजिट करके रखा था लोगों ने, उन सबको, उन सारी एफडीओ को लोग जो है वो तुड़वाना शुरू कर दिए। दैट मीन्स अंग्रेजी खजाने जो है वो लोगों ने खाली करने शुरू कर दिए। बंगाल के क्षेत्र से अंग्रेजों ने मूव करना शुरू कर दिया। साउथ ईस्ट एशिया से तो अंग्रेज चले ही गए थे, ठीक है। तो लोगों के मन में यह भय आने लगा कि अंग्रेजी सरकार जो है वो भारत में ज्यादा समय तक टिके, टिकेगी नहीं, ये टूट जाएगी, इससे पहले कि जापान हमें आके एक्वायर कर ले, हम अपना एडमिनिस्ट्रेशन संभाल लेते हैं। इसीलिए अभी एक मास मूवमेंट की जरूरत थी। ये पॉइंट मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया आपको, राइट। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, अगला पॉइंट आता है कि the manner in which the British evacuated from South East Asia leaving the subject to their fate. ठीक है, यही बोला ना, साउथ ईस्ट एशिया से ब्रिटिश जो है वो चले गए, सारे अंग्रेज चले गए और वहां के जो नेटिव्स है उनको जप-, जापानियों के हाथों में छोड़ दिया उन्होंने। Two roads were provided, black road और Indian refugees and white road exclusively, exclusively for European refugees, and the rout of European power by an Asian power shattered without, uh, shattered white prestige, and the British behavior toward the Indian subjects in Southeast Asia exposed the racist attitude of the rules, rulers.
साउथ ईस्ट एशिया में ऐसा नहीं है कि भारतीय नहीं थे, बहुत भारतीय मजदूर थे, क्योंकि थी तो वो अंग्रेजों की कॉलोनी ही। तो अंग्रेज वहां से निकल रहे हैं, जा रहे हैं यूरोप, और भारतीयों को भी लाना है, तो दो रूट्स निकाले गए, एक ब्लैक रूट अलग, यानी भारतीयों के लिए अलग। अब आप मान नहीं सकते हैं कि अंग्रेजों के लिए जो है वो चार्टर्ड शिप्स होंगे और उसमें सारी लग्जरीज होंगी, और भारतों को भेड़, भारतीयों को भेड़ बकरी की तरह जो है वो शिप्स में ठूस दिया गया होगा, जिसमें कईयों की डेथ भी हुई होगी। सो यहाँ पर उनका क्लियर रेसिस्ट जो है वो एजेंडा फिर से दिखता है, वाइट सुप्रीमेसी जो है वो साफ-साफ नजर आती है। और यहाँ से ये भी क्लियर हो जाता है कि हमारे फेवर में वो बिल्कुल भी नहीं सोचते, वो अपने ही फेवर में सोचते हैं। हमेशा से ये भारतीय और अंग्रेजों के बीच में दरार का कारण रहा है कि उन्होंने कभी भारतीयों को अपना नहीं समझा, भारतीयों ने कभी यूरोपियों को अपना नहीं समझा। इसीलिए यूरोपियों का भारतीयकरण नहीं हो सका, इसीलिए कभी भी ब्रिटिश जो है वो भारतीय नहीं कहला सके, क्योंकि भारत में आने वाले अन्य सभी इन्वेडर्स का भारतीयकरण हुआ है। ठीक है, चाहे वो 3000, चाहे वो 2000 बीसी के आसपास आने वाली ट्राइब्स हों, या उसके बाद जो है वो बेशक अगर फारसी आए हों भारत में, ग्रीक्स आए हों भारत में, सिंथियन आए हों, साका आए हों, उसके बाद बेशक तुर्की आए, अरबी आए, मंगोल आए, इन सब का जो है वो भारतीयकरण हुआ है। लेकिन अंग्रेजों का भारतीयकरण नहीं हो सका, क्योंकि वो अपने आप को रेशियली सुपीरियर मानते थे, इसलिए वो भारतीयकरण नहीं हो सका उनका। ठीक है, और ये हमें हमेशा से दिखता है। तो अगर आप जड़ ढूंढेंगे ना कि अंग्रेजों ने भारत में टेक्नोलॉजिकल जो एडवांसमेंट किया वो अपने फायदे के लिए किया, भारतीयों के फायदे के लिए क्यों नहीं किया? क्योंकि वो अपने आप को एक सुपीरियर रेस समझते थे और भारत को अपना नहीं समझते थे। वो बोलते थे कि ये ब्रिटिश राज है, लेकिन वो भारत को अपना, अपना जो है वो डोमिनियन समझते थे, लेकिन अपना होमलैंड नहीं समझते थे। अपना होमलैंड उनका यूरोपी था। ठीक है, और वो भारत को अपने, अपनी जनसंख्या ना समझकर अपना सब्जेक्ट समझते थे कि ये हमारे गुलाम हैं। ठीक है, ये हमारी डोमिनियन है और ये हमारे गुलाम हैं, हम बराबर नहीं है, राइट। उनकी जो रेशियल सुपीरियॉरिटी है वो उनके जो है वो सारे फैसलों को गाइड करती थी। ये आज तक भी है, आज तक ऐसा नहीं है कुछ अलग हुआ है, आज भी ऐसा ही है, रेशियल सुपीरियॉरिटी अंग्रेजों में बनी हुई है। ठीक है, so Asian power shattered white prestige, जापानियों ने जो भागने मजबूर किया अंग्रेजों को, यहां पर जो है वो बात क्लियर हो गई। नेक्स्ट चीज, लास्ट पॉइंट देखिएगा, the leadership wanted to wanted to condition the masses for a possible Japanese invasion. ठीक है, जापानीज इन्वेजन हो सकता है, उसके लिए जनता को इकट्ठा करना अनिवार्य हो गया था। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं अब। नेक्स्ट आइए, द quit India resolution, fourteen July 1942। अब quit india रेजोल्यूशन क्या है?
अब जो कांग्रेस की वर्किंग कमेटी है उसने गांधी जी को बोला जुलाई 1942 में कि गांधी जी आपको सिविल डिसोबीडियंस लाना है। गांधी जी ने भी बोला कि हाँ भैया अब सिविल डिसोबीडियंस लाने का टाइम जो है वो आ गया है, ठीक है। तो उसी के लिए देखिए यहां पर 14 जुलाई 1942 the Congress working committee met at Wardha. बहुत इंपॉर्टेंट है, वर्धा में फिर से जो है वो 42 में मीटिंग हुई सीडब्ल्यूसी की, and resolve that it would it would authorise Gandhi to take charge of an non violent mass movement. ठीक है, यहां पर क्या फैसला लिया गया कि गांधी जी जो है वो अब एक मास मूवमेंट लाएंगे, जो कि चाहे सिविल डिसोबीडियंस हो, नॉन कोऑपरेशन हो, लेकिन होगा सत्याग्रह ही, क्योंकि गांधी जी लीड करेंगे तो सत्याग्रह ही होगा। अब सत्याग्रह में तीनों चीजें आ जाएंगी, सिविल डिसोबीडियंस भी आएगा, नॉन कोऑपरेशन भी आएगा और हंगर स्ट्राइक्स भी आएंगी। ठीक है, नेक्स्ट चीज देखिएगा, the resolution generally referred to as quit India resolution. इस रेजोल्यूशन को quit india रेजोल्यूशन कहा गया। तो quit india रेजोल्यूशन कब पास हुआ है? Quit india रेजोल्यूशन पास हुआ है सीडब्ल्यूसी की मीटिंग वर्धा में 14 जुलाई 1942, लेकिन उसको रेटिफाई किया गया है 8 अगस्त बॉम्बे में। ध्यान रखिएगा, दो अलग-अलग क्वेश्चन है, पास हुआ है वर्धा में, रेटिफाई हुआ है बॉम्बे में, ठीक है, तो ये दो अलग-अलग सवाल बनते हैं। नेक्स्ट चीज देखिएगा, proposed by Jawahar Jawaharlal Nehru and seconded by Sardar Patel, it was to be approved by All India Congress Committee meeting in Bombay in August. Jawaharlal Nehru, Sardar Patel were, were part of CWC. इन्होंने प्रपोज करी है इस रेजोल्यूशन को, और इस रेजोल्यूशन को ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी द्वारा रेटिफाई कराया जाना था अगस्त में बॉम्बे में, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, the Quit India resolution was ratified at Congress meeting at Gowalia Tank Bombay on August 8 1942। Gowalia Tank Bombay बहुत लेजेंडरी टैंक है, ठीक है। गोवालिया टैंक बॉम्बे में इस मूव, इस रेजोल्यूशन को रेटिफाई किया गया, और रेटिफाई करने का मतलब यह है कि इसको जो है वो ऑथराइज कर दिया गया कांग्रेस द्वारा, और अब ये मूवमेंट जो है वो लाया जाना था। अभी यहां पर जो गांधी जी ने स्पीच दी है ना 8 तारीख को, उसमें गांधी जी ने बताया कि हमें करना क्या क्या है, लेकिन गांधी जी ने बोला कि अभी आने वाले समय में होगा। गांधी जी ने अपनी स्पीच में बोला कि हो सकता है कि मुझे जेल भेज दिया जाए, हो सकता है कि मैं मौजूद ना हूं, लेकिन आपको ये सारी चीजें करनी है, ठीक है। हो सकता है कि इसका ऑफिशियल जो है वो हम डिक्लेरेशन दे ही ना सकें, हम सब जेल में हो, सारी प्रेस जो है वो बिल्कुल ऑलरेडी प्रेस के राइट्स जो है वो बंद है, हो सकता है कि उसके बाद भी जो है वो बिल्कुल भी किसी भी तरह का जो है वो हम छाप ना सके, अ, क्या बोलते हैं नेशनलिस्टिक अगर कोई प्रेस जो है वो छापनी है हमें, ठीक है। तो ह-, आपको जो है वो मैसेज हो सकता है पहुंचे ना, तो इसी को ही आप मैसेज समझिए।
ठीक है, और आपको सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है वो करना है। मैं आपको प्रोविजंस बताऊंगा अभी क्या क्या है, लेकिन गांधी जी ने, मैंने आपको गांधी जी का स्टाइल बताया है ना, गांधी जी का स्टाइल बिल्कुल बेसिक है, वो सबको अपने मेथड सिखा देते हैं। फिर अगर लीडर जेल भी चला जाए तो उनके जो डेप्यूटीज हैं, उनके जो लेफ्टिनेंट हैं गांधी जी के, वो मूवमेंट को चालू रखेंगे। तो ऐसा ही यहां पर हुआ भी, क्योंकि 8 अगस्त को स्पीच दी गांधी जी ने, 8 अगस्त को इस क्विट इंडिया रेजोल्यूशन को रेटिफाई करके रेटिफाई किया गया। अगले ही दिन अंग्रेजी सरकार को तो बहाना चाहिए था, और अंग्रेजी सरकार को पता था कि अब ये मास मूवमेंट होने जा रहा है, तो अंग्रेजी सरकार पहले से प्रिपेयर्ड थी कि हमें जल्दी से जल्दी इसकी टांगें काटनी है। ठीक है, तो अगले ही दिन 9 तारीख को सुबह सुबह जीरो आवर जो है, जीरो आवर जो है वो क्या बोलते हैं, मिशन बोला गया उसे, सुबह सुबह ही सारे के सारे कांग्रेस के इंपॉर्टेंट लीडर्स को अरेस्ट कर लिया गया। ठीक है, आइए देखते हैं। द मीटिंग आल्सो रिजॉल्व, अच्छा मीटिंग में क्या क्या रिजॉल्व हुआ पहले वो देखते हैं। Demand an immediate end to British rule. Second चीज, declare commitment of free India to defend itself against all type of fascism and imperialism. सभी तरीके के फासिज्म, नासिज्म, इंपीरियलिज्म सभी को कंडेम किया जाता है। For a provisional government of India after British withdrawal, British withdrawal के बाद भारत में प्रोविजनल गवर्नमेंट जो है वो एस्टेब्लिश की जाएगी। Sanction a civil disobedience movement against British rule, civil disobedience movement को सैंक्शन किया गया। और Gandhi was named the leader of the struggle, Gandhi ji को लीडर बनाया गया। ये सब जो है वो बॉम्बे की जो मीटिंग है उसमें फैसले लिए गए। अब इसमें गांधी जी की स्पीच आती है। गांधी जी ने जो अपनी स्पीच दी थी उसमें जो गांधी जनरल इंस्ट्रक्शन थे समाज के डिफरेंट सेक्शंस के लिए वो क्या क्या थे, देखिए। पहला point, Gandhi special instruction were spelled out as Gowalia Tank meeting, at the Gowalia Tank meeting, but not actually issued. They were directed at various sections of society. Government servants के लिए क्या बोला गया, do not resign but declare your allegiance to the Congress. Soldiers के लिए क्या बोला गया, do not leave the army but do not fire on compatriots. Students के लिए बोला गया, if confident leave studies. Peasants के लिए बोला गया, if zamindar are anti government pay mutually agreed rent, and if zamindar are pro government do not pay rent. Princes के लिए बोला गया, support the masses and accept sovereignty of your people. Princely states के लोगों के लिए क्या बोला गया, support the ruler only if he only if he is anti government and declare yourself to be part of Indian nation. तो ये समाज के अलग अलग वर्गों के लिए गांधी जी के डायरेक्ट जो है वो, अब ये स्पीच में बोला गांधी जी ने, लिखित में नहीं निकाला, क्योंकि आमतौर पर गांधी जी अपनी पत्रिकाओं के माध्यम से लिखित में अपना जो है वो जो भी व्यूज हैं वो जनता को प्रोवाइड किया करते थे, लेकिन यहां पर तो मौका मिला ही नहीं क्योंकि हरिजन जो है वो सस्पेंडेड थी अभी तक। ठीक है, तो ऐसे में इस ये स्पीच ही जो थी गांधी की, इसी स्पीच ने सर्व किया गांधी जी के मैसेजेस quit india movement के लिए या जो अब आने वाला सिविल डिसोबीडियंस था उसके लिए। ठीक है, तो गांधी जी ने सबसे पहले देखिएगा यहां पर बोला है किसके लिए, गांधी जी ने कहा है, गवर्नमेंट सर्वेंट को बोला है कि आप अपनी नौकरियाँ छोड़ना चाहते हैं तो छोड़ दो, और अगर आप कर भी रहे हो, ठीक है, अगर आप कर रहे हो ना, डू नॉट रिजाइन, लेकिन कांग्रेस के साथ जुड़े रहो। स्टूडेंट्स को बोला कि अगर आपको ऐसा लगता है ना कि आज़ादी मिलने तक मैं पढ़ाई छोड़ सकता हूं तो पढ़ाई छोड़ दो, अदरवाइज पढ़ाई अपनी जारी रखो। जमींदारों को बोला गया कि अपने जो मजदूर हैं, जो टेनेंट्स हैं, ठीक है, उनके साथ एक जो है वो एग्रीमेंट बना लो रेंट का, और अगर नहीं हो रहा है तो आपके खिलाफ जो है वो सिविल डिसोबीडियंस किया जाएगा। वही मजदूरों को बोला कि आप जमींदारों के साथ जो है वो मिलकर एक एग्रीमेंट क्रिएट कर लो रेंट का, अगर जमींदार जो है वो अंग्रेजों का साथ दे रहा है तो जमींदारों को रेंट देने से साफ साफ मना कर दिया गया, ठीक है। उसके अलावा देखिए पीजेंट्स को, प्रिंसेस को, जो जो शासक हैं भारतीय, उनको बोला कि अगर आप अंग्रेजों का साथ देंगे तो हम आपके खिलाफ जो है वो सिविल डिसोबीडियंस करेंगे, अदरवाइज आप जो है वो भारतीयों का साथ दें। और उस राजाओं की राजाओं की जनता को बोला कि अगर आपके शासक अंग्रेजों के साथ है तो उनके खिलाफ सिविल डिसोबीडियंस कीजिए, अदरवाइज उनका खुल के सपोर्ट करें अगर वो कांग्रेस के एजेंडा के साथ हैं तो। तो ये गांधी जी के क्लियर मैसेजेस थे, यहां पर कहीं भी वायलेंट होने की बात नहीं कही गांधी जी ने, ठीक है। लेकिन ये अंतिम जो स्टेटमेंट है ना, इसने इतिहासकारों के मन में जो है वो शक डाल दिया है, डूबियसनेस डाल दी है कि गांधी जी ने ऐसा क्यों कहा, ठीक है। देखिएगा, Gandhi followed up with now famous exhortation. Gandhi ji ने एक मंत्र दिया, देखिए, here is a mantra, a short one that I give you, you may imprint it on your hearts and let every breath of yours give expression to it. The mantra is do or die. We shall either free India or die in the attempt. We shall not live to see perpetuation of our slavery. यानी अपनी स्लेवरी को हमेशा के लिए हम नहीं रहने देंगे, हमें करना है या तो मर जाना है। तो यहां पर कुछ इतिहासकारों ने कहा है, जैसे कि सुमित सरकार जी ने कहा है कि गांधी जी ने यहां पर वायलेंस को फेवर किया। थ्रू आउट गांधी जी के पॉलिटिकल करियर गांधी जी ने वायलेंस का अपोज किया, लेकिन अंत में गांधी जी ने भी कहा कि करो या मरो, ठीक है, क्योंकि इसके बाद गांधी जी को अरेस्ट कर लिया गया। और फिर जेल में जब गांधी जी को बोला गया अंग्रेजी अंग्रेजी सरकार द्वारा कि आपने जब पहले की तरह वायलेंस बंद करवाया है, नॉन कोऑपरेशन वापस लिया, सिविल डिसोबीडियंस वापस लिया, तो अब quit india को भी वापस ले लीजिए क्योंकि वायलेंस हो रहा है, ठीक है, क्योंकि लगभग हजार के आसपास जो है वो अंग्रेजी सैनिक भी मर गए थे, पुलिस वाले भी मर गए थे, और दस हजार के लगभग जो है वो भारतीयों की मौत हो गई थी। तो वायलेंस काफी हो गया था और अंग्रेज जो है वो सांप्रदायिक दंगे नहीं करवा पाए थे, क्योंकि quit india movement की एक बहुत खास बात यह रही कि हिंदू मुस्लिम दंगा नहीं हुआ इसमें।
तो अंग्रेज जो है वो कंट्रोल नहीं कर पाए और लोगों ने बहुत उत्पाद मचाया। मैं आगे समझाता हूं क्या हुआ, लेकिन यहां पर गांधी जी ने क्लियर बात बोल दी, डू और डाई, और ऐसा बोल के गांधी जी तो चले गए जेल में, ठीक है। और बाहर जो है वो वायलेंस हो रहा है देश में बहुत ज्यादा, अंग्रेजी सरकार जो है वो संभाल नहीं पा रही क्योंकि युद्ध में उलझी हुई है। उधर जापान ने एडवांस कर दिया, अंग्रेजी सरकार बहुत भयंकर तरीके से युद्ध में उलझी हुई। अंग्रेजी सरकार गांधी जी को बोल रही है कि भैया वायलेंस जो है वो वापस करवा लो, बंद करवा दो। और गांधी जी ने साफ साफ मना कर दिया कि देखो ये जो वायलेंस हो रहा है ना, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, ये तो आप ही के ही करे धरे है, आपने जो हमें इतना सप्रेस किया है, जनता कब तक अपने वायलेंस को रोक पाती। तो यहां पर गांधी जी की स्ट्रगल टू स्ट्रगल की जो स्ट्रेटजी है ना, वो फाइनल कंक्लूजन पे थी। जितने भी जो रेवोल्यूशनिस्ट है ना, वो हमेशा से हिंसा करना चाहते थे, वो जानते थे कि हिंसा ही सॉल्यूशन है, मतलब कुछ एक हद तक प्रेशर डालने के लिए हिंसा चाहिए, ठीक है। कहीं ना कहीं जो सुमित सरकार जो इतिहासकार है उन्होंने डॉक्यूमेंट किया कि कहीं ना कहीं गांधी जी भी यही बात मानते थे, ठीक है। लेकिन गांधी जी ने ओपनली इस चीज को एक्सेप्ट नहीं किया। क्यों? क्योंकि फिर उनका जो ये आइडियल चल रहा है सिविल नॉन नॉन वायलेंस का, वो खारिज हो जाता। तो गांधी जी को भी पता था कि एक लेवल आएगा जब जनता इतनी वायलेंट हो जाएगी कि मैं कंट्रोल नहीं कर पाऊंगा, और उस समय अंग्रेजी सरकार बहुत कमजोर होगी और तब मुझे वायलेंस होने देना है, ठीक है, तब मुझे वायलेंस से पीछे नहीं हटना है। और गांधी जी ने वही किया भी। So it was all thought, ठीक है, पूरा का पूरा जो है वो सॉर्ट आउट था, ये सोचा हुआ था गांधी जी ने कि स्ट्रगल होगा, फिर ट्रूस होगा, फिर स्ट्रगल होगा और फिर ट्रूस होगा, फिर अंत में ऐसा स्ट्रगल होगा कि अंग्रेजी सरकार उसको हैंडल नहीं कर पाएगी और मैं उस वायलेंस को कंडेम करूंगा नहीं, क्योंकि तब जो है वो हद से पार हो चुका होगा मामला। और वही quit india movement में हुआ ही। क्योंकि आइए आगे देखते हैं अंग्रेजी सरकार ने क्या किया इसके विरोध में। स्प्रेड ऑफ द मूवमेंट में देखते हैं। पहला पॉइंट देखिएगा, Gandhi had carefully built the tempo through individual individual civil disobedience movements और satyagraha, organisational revamping and a consistent propaganda campaign. Gandhi ji civil disobedience movement के बंद होने से ही तभी से कंस्ट्रक्टिव वर्क में लग गए थे। उसके बाद अंग्रेजों ने 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट दिया, भारतीयों ने भारतीयों में उसके प्रति भी रोष था। फिर जो प्रोविंसेस में कांग्रेसी सरकार ने बहुत बढ़िया जो है वो प्रदर्शन दिया, उससे भारतीयों में कॉन्फिडेंस था। विश्व युद्ध के दौरान जो भारत में इतनी बुरी सिचुएशन बनी हुई थी और जो अंग्रेजों के हारने की खबरें भारतीयों तक पहुंच रही थी, इससे भारतीयों के अंदर जोश था। उसके अलावा गांधी जी ने ही कांग्रेस की कांग्रेस ने जब रिजाइन किया था या विश्व युद्ध जब से शुरू हुआ था, उसके बाद जो इंडिविजुअल सत्याग्रह गांधी ने शुरू करवा दिया था, उससे जो जनता जुड़ गई थी, अब मौसम मतलब बिल्कुल पक चुका था, ठीक है, अब जो है वो मास मूवमेंट होने ही वाला था, बस होना अब मतलब अब अब अगर मास मूवमेंट नहीं करते तो ये जो लोगों के अंदर जो एनर्जी इकट्ठा हो गई है ना, इसको कहाँ चैनलाइज करते हैं, ये जो है वो फिर कांग्रेस के खिलाफ ही जाती, या मास मूवमेंट के, या जो है नेशनलिस्ट मूवमेंट के खिलाफ हो जाती। इसलिए अब ये जो इतना रोष और इतनी जो वायलेंस, वायल, जो मिलिटेंट एनर्जी इकट्ठा हो गई है लोगों के अंदर, उसको चैनलाइज करने के लिए इस तरह का मूवमेंट लाना जरूरी था। नेक्स्ट चीज, the government however was in no mood of either negotiate with the Congress और wait for the movement to be formally launched. Civil disobedience movement अभी फॉर्मली लॉन्च नहीं किया गया था, क्योंकि 8 अगस्त को बोला गया था कि हम करेंगे, कब करेंगे ये नहीं बताया गया था। क्यों? क्योंकि कांग्रेस का हमेशा से स्टाइल रहा है कि लॉन्च करने से पहले अंग्रेजी सरकार को जो है वो नेगोशिएशंस करने का मौका दिया जाए, और अंग्रेजी सरकार विश्व युद्ध के डिक्लेयर होने के बाद से ही नेगोशिएशन करने के मूड में थी ही नहीं, ठीक है। इसीलिए यहां पर अंग्रेजी सरकार ने जो स्टेप उठाया, देखिए क्या है वो, in the early hours of August 9 1942, सुबह सुबह अगस्त 9 1942, बिल्कुल सुबह सुबह, यानी कि दिन निकलने से पहले, in a single sweep all the top leaders of the Congress were arrested and taken to unknown destinations. सारे टॉप लीडर्स को, जवाहरलाल, सरदार पटेल, गांधी जी, सबको अरेस्ट कर लिया गया। गांधी जी को रखा गया आगा खान के पैलेस में पूना में, और बाकियों को जो है वो अहमदनगर के पैलेस में, पैलेस को जेल बना दिया गया था और जेल बनाकर जो है वहां पर उनको कैद करके रखा गया, उनकी लिबर्टीज छीन ली गई। अब इसके विरोध में, इसके विरोध में जो मूवमेंट हुआ ना, वो 3 फेज में हुआ। पहले फेज का जो मूवमेंट है ना, वो इमीडिएट पहला वीक, जिसमें शहरों में बहुत बड़े लेवल पर वायलेंस हुआ, बहुत बड़े लेवल पर वायलेंस हुआ, बैंकों को लूटा गया, थानों में आग लगाई गई, सड़कें उखाड़ दी गई, पटरे उखाड़ दिए गए रेल के, बिजली की तारें तोड़ दी गई, टेलीफोन लाइंस तोड़ दिए गए, तार सारे जो टेलीग्राफ लाइंस होती हैं वो सब तोड़ दी गई। गवर्नमेंट की मशीनरी जो है बिल्कुल हॉल्ट पे आ गई। सड़कों पर जनता थी लाखों में, सड़कों पर ही जो है वो आर्मी भी थी, गोलियां चली, आंसू गैस के गोले चले, लाठी चार्ज हुई, हजारों में लोग मरे। सो जब पहला वीक है उसमें तो भयंकर जो है वो रूप दिखा लोगों का। और गांधी जी तो डू और डाई बोल के जेल में चले गए। गांधी जी ने बोला भी नहीं वायलेंस करना है नहीं करना, गांधी जी ने बोला अब तुम निपटो, अब तुम्हारे अंदर जो एनर्जीज है उसको चैनलाइज करो खुद। गांधी जी ने इतना बोला कि हमें ये ये सब करना है, ठीक है, सबके लिए एडवाइस दी गांधी जी ने, ऐसा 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 है। और गांधी जी ये बात क्लियर कर क्लियर बोल के गए थे कि हो सकता है कि मेरे को अरेस्ट कर लिया जाए और हो सकता है कि मैं तुम्हें डायरेक्शंस देने के लिए मौजूद भी ना हूं, लेकिन इंडिविजुअल सत्याग्रह और जो हम पिछले 30 सालों से तुम्हें ट्रेन कर रहे हैं उससे तुम्हारे अंदर ऑलरेडी जो है वो इतना मत डेवलप हो गया है कि क्या करना है। प्लस जो लोकल लेवल के लीडर्स है, क्योंकि स्कूल स्कूल तक जो है वो स्कूलों में कॉलेजों में गांधीयन आइडियोलॉजी पहुंच गई थी, सबको पता था कि सिविल डिसोबीडियंस कैसे किया जाता है, सबको पता था सत्याग्रह कैसे किया जाता है। तो एक स्कूल का बच्चा भी गांव-गांव जाकर मूवमेंट को लीड कर सकता था और वही हुआ भी।
मैंने बोला ना, गांधी जी ने शहरों को गांवों से कनेक्ट करने का काम किया from the very home rule movement. वहीं से गांधी जी ने शहरों को गांवों में कनेक्ट करने का काम किया और अपने कंस्ट्रक्टिव वर्क के माध्यम से उन्होंने जो स्कूल और कॉलेजों में जो नेटवर्क बनाया था अपने सपोर्टर्स का, उन बच्चों ने, उन स्टूडेंट्स ने, बोथ मेल एंड फीमेल, लड़कों और लड़कियों ने गांव-गांव जाकर जो है वो भीड़ को इकट्ठा किया। तो पहला फेज ऑफ मूवमेंट शहर में हुआ, दूसरा फेज ऑफ मूवमेंट गांव-गांव में हुआ और तीसरा फेज ऑफ मूवमेंट जो है वो अंडरग्राउंड जो एक्टिविटीज हुई लगभग दो सालों तक चली। तो सिविल quit india movement या जो अंतिम सिविल डिसोबीडियंस है लगभग दो सालों तक चला, बयालीस से चौवालीस तक। तो आइए देखते हैं क्या-क्या घटनाएं घटी इसमें, ठीक है। आगे देखिएगा, सबको अरेस्ट कर लिया गया। पॉइंट देखिएगा, the Congress working committee and All India Congress Committee and the provincial Congress Committee were declared unlawful associations under the Criminal Law Act of 1908। Criminal Law Amendment Act of 1908 के अंडर कांग्रेस की working committee CWC, All India Congress Committee और जो प्रोविंशियल कांग्रेस कमेटीज हैं उन सबको इलीगल घोषित कर दिया गया। यानी कि अगर अब वो किसी भी तरह की मीटिंग रखती हैं तो वह एक इलीगल एक्टिविटी होगी, सिडिशन का चार्ज लगा के तुरंत अरेस्ट करके जेल में डाल दिया जाएगा, ठीक है। Next point, the assembly of public meetings was prohibited under rule 56 of defence of India. Defence of India rules जो कि युद्ध के दौरान लगता है, उसके आ, उसके रूल नंबर 56 के तहत पब्लिक मीटिंग्स को, किसी भी तरह की पब्लिक मीटिंग को इलीगल घोषित कर दिया गया। नेक्स्ट चीज, with the major leaders out of the picture, सारे मेजर लीडर जो हैं वो जेल में हैं। अरुणा आसिफ अली ने 9 तारीख की सुबह सुबह सब जेल में थे ना, तो अब लीड कौन करेगा? सो 9 तारीख की जो मीटिंग हुई ना, उस मीटिंग को प्रिसाइड किया एक बहुत यंग युवा जो है वो महिला नेता अरुणा आसिफ अली ने। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। Young Aruna Asaf Ali, till then relatively unknown, presided over the Congress committee session on August 9 and hoisted the flag. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं। अब देखते हैं जनता ने किस तरह रिएक्ट किया। पब्लिक ऑन रैम्पेज, पहला पॉइंट है the general public attacked symbols of authority and hoisted national flags forcibly on public buildings. Symbols of authority, अंग्रेजी सरकार की शक्ति के जो सिंबल्स हैं, उनके पुलिस थाने, उनकी तहसीलें, उनके सेक्रेटरीट वगैरह, उन सब पे जो है वो जबरन भारतीयों ने कब्जा कर लिया और उस पे जो है वो तिरंगा लहरा दिया गया, यूनियन जैक को उतार दिया वहां से, as a symbol of Indian, मतलब इंडियन नेशनल मूवमेंट के सिंबल के तौर पे कि अब हम आज़ादी चाहते हैं। नेक्स्ट चीज, satyagrahis offered themselves up to arrest, bridges were blown up, railway tracks were removed and telegraph lines were cut. ठीक है, लोगों ने अपनी खुद की गिरफ्तारियां दी, जेल भरी लोगों की, ठीक है, अंग्रेजी एडमिनिस्ट्रेशन पे प्रेशर डालना ना, जेल भर जाए तो एडमिनिस्ट्रेशन पे प्रेशर डल जाता है बहुत ज़्यादा, ठीक है। उसके अलावा सड़कें अगर तोड़ दी जाएं, बिजली की लाइनें जो हैं वो जहाँ जहाँ पर हैं वहाँ काट दी जाए, टेलीफोन लाइन काट दी जाए, तार की लाइन काट दी जाए, ट्रेन की लाइन जो है वो काट दी जाए, ठीक है, तो अब कुछ नहीं कर सकती ना अंग्रेजी सरकार, उनका कम्युनिकेशन रोकने की कोशिश की गई। तो मैंने बोला ना, पहले फेज में शहर में, दूसरे फेज में गांव में, और तीसरे फेज में अंडरग्राउंड नेटवर्क। क्यों? क्योंकि अंग्रेजी सरकार ने पहले फेज में जो शहर में हुआ ना, तो 10 दिन 15 दिन के अंदर अंदर शहरों को अंग्रेजी आर्मी ने जो है वो अपने कंट्रोल में ले लिया। फिर उसके बाद गांव-गांव में पहुंचा तो 1-2 महीने के अंदर अंदर गांव को भी अंग्रेजी आर्मी ने अपने कंट्रोल में ले लिया। लेकिन जो अंडरग्राउंड गतिविधियां होती रही वो 2 साल तक जो है वो अंग्रेज उसका पीछा करते रहे, उसको वो थाम नहीं सके, ठीक है। तो अंडरग्राउंड गतिविधियां बताऊंगा आपको क्या मतलब है उनका। नेक्स्ट चीज देखिएगा और क्या क्या हुआ। This kind of activity was most intense in Eastern United Province and Bihar. Eastern United Province, Bihar, Bengal, उस क्षेत्र में ज्यादा इंटेंस थी एक्टिविटीज। कौन सी एक्टिविटीज? ये जो तोड़फोड़ आगजनी की एक्टिविटीज, यानी वायलेंट गतिविधियां जो हुई हैं। Students responded by going strike in schools and colleges, participating in processions, writing and distributing illegal news sheets, पत्रिकाएं जिनको कहा गया, and acting as couriers for underground networks. Workers went on strike in Ahmedabad, Bombay, Jamshedpur, Ahmednagar and Poona. Workers ने, अब देखिए वर्कर्स ज्यादा समय तक जो है वो स्ट्राइक पे नहीं रह सकते। क्यों? एक तो ऑलरेडी वर्कर है, ज्यादा दिन स्ट्राइक पे रहेंगे नौकरी से निकाल दे जाएंगे, फिर भुखमरी का सवाल है। प्लस दूसरी, दूसरी चीज, युद्ध चल रहा है, तो जब मिल ओनर्स हैं उन्होंने वर्कर्स को पकड़ के रखा हुआ है, चाहे मना के रखा हो, चाहे कोई भी लालच दिया हो, क्योंकि युद्ध के दौरान प्रोडक्शन नहीं रुकना चाहिए। इसलिए जो मिल वर्कर्स हैं उन्होंने कहीं 2 हफ्ता, कहीं 3 हफ्ता, कहीं 2 महीना, कहीं 1 महीना जो है वो ये जो मुख्य मुख्य जमशेदपुर, पूना, अहमदाबाद, बॉम्बे, सूरत, ये जो मुख्य मुख्य जो है वो पॉइंट हैं इंडस्ट्रीज के, वहां पर उन्होंने स्ट्राइक की, लेकिन ज्यादा लंबे समय तक नहीं चली। क्योंकि अंग्रेजी, मैंने बोला ना, पहले एक हफ्ते में शहरों में स्ट्राइक्स हुई, आगजनी हुई, वायलेंस हुआ, उसको कंट्रोल कर लिया अंग्रेजी मिलिट्री ने। फिर उसके बाद अगले 2 महीने सितंबर और अक्टूबर, अगस्त सितंबर अक्टूबर जो है वो ग्रामीण लेवल पर वायलेंस हुआ, उसको अंग्रेजी आर्मी ने जो है वो कंट्रोल कर लिया। और फिर उसके बाद अंडरग्राउंड गतिविधियां घटी, ठीक है। जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने, क्योंकि सारी प्रेस तो बंद है, अब स्टूडेंट्स ने अपनी तरफ से पत्रिकाएं छापनी शुरू करी। उन पत्रिकाओं के ऊपर जो है वो quit india movement और सिविल डिसोबीडियंस की जो, जो भी मतलब गांधी जी के पॉइंट्स हैं उन सबको लिखकर गांव-गांव तक पहुंचाया। तो अब शहर से गांव को कनेक्ट करने का काम बहुत ज्यादा जो है वो स्टूडेंट्स ने किया है। तो यहां पर स्टूडेंट्स और पीजेंट्स का बहुत बड़ा रोल है किसमें, quit india movement में। और एक ये लीडरलेस मूवमेंट था, याद रखिएगा, क्योंकि सारे बड़े लीडर्स जो हैं वो जेल में हैं, लेकिन पिछले 20-30 सालों से जनता प्रिपेयर्ड थी। मैंने बोला था ना, यही गांधी जी का जो है वो पूरा मूवमेंट स्ट्रक्चराइज ही गांधी जी ने ऐसा किया था कि अगर लीडर ना भी हो तो भी मूवमेंट जो है वो जारी रहे, और उसी का एग्जाम्पल बहुत बेहतरीन तरीके से quit india movement ने दिया।
और ऐसे में कुछ ऐसे अंडरग्राउंड लीडर उभर के आए जिन्होंने मुख्य लीडर्स के जेल में जाने के बाद जो मिलिटेंट गतिविधियां उनको जारी रखा। ठीक है, वो छुपते रहे, हथियारों को सप्लाई करते रहे, जगह जगह पर जो है वो अंग्रेजी दफ्तरों में आग लगाते रहे, उनके बैंकों को लूटते रहे। ठीक है, और उसके अलावा उनकी सड़कों को उखाड़ते रहे, उनकी रेल की पटरियां उखाड़ते रहे, उनकी टेलीफोन लाइंस को काटते रहे। दैट मीन्स ऐसी मिलिटेंट गति गतिविधियां जो है वो छुप छुप कर होती रही। पहले एक हफ्ते में शहरों में हुई, उसके बाद दो महीने में गांव में, और फिर दो सालों तक छुप छुप के हर जगह होती रही। उनको अंडरग्राउंड एक्टिविटीज कहा है। वहां पर पुलिस ने भी पुलिस ने भी साथ दिया इनफैक्ट अंडरग्राउंड एक्टिविटीज में, क्योंकि जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं उनकी भी अब सिंपैथी जाग गई थी भारतीयों के लिए। इस तरह कहा जाए या इस तरह पुट किया जाए कि अंग्रेजी सरकार का डाउनफॉल सबको दिख रहा था और अब सब चाहते थे कि अब भारतीयों की तरफ जो है वो थोड़ा कंसिलेटरी मूड दिखाया जाए। इसलिए जो ब्रिटिश सर्विसेज में भारतीय नियुक्त थे, खासकर नीचे लेवल के जो अफसर हैं, नॉट अफसर लेकिन जो नीचे लेवल के नीचे की रैंक्स के जो जो भी मुलाजिम हैं, ठीक है, उन्होंने भारतीयों को साथ देना शुरू कर दिया। ठीक है, जो ब्रिटिश की जो इंटेलिजेंस है उनमें जो भारतीय जुड़े हुए हैं उन्होंने इंफॉर्मेशन लीक करनी शुरू कर दी। ठीक है, तो भारतीयों को पता चल जाता था, जो अंडरग्राउंड नेटवर्क था ना, जो लीडर्स थे उनको पता चल जाता था कहां पर रेड पड़ने वाली है, कहां पर क्या होने वाला है, कहां पर अरेस्ट होने वाली है। ठीक है, सो दैट मीन्स ये लुका छुपी का खेल दो सालों तक चला। ठीक है, आगे देखते हैं, जब तक गांधी जी को जेल से रिलीज नहीं किया गया। ठीक है, गांधी जी ने रिलीज, जब गांधी जी जेल से बाहर निकले उसके बाद फिर गांधी जी ने मूवमेंट अपने कंट्रोल में ले लिया। ठीक है, आगे देखिएगा अंडरग्राउंड एक्टिविटीज जो मैंने जिक्र किया उनको देखते हैं। पहला ही पॉइंट देखिएगा, many nationalist went underground and took to subversive activities. The participant in these activities were the socialist. देखिए पार्टिसिपेंट अंडरग्राउंड एक्टिविटीज के कौन कौन है। सबसे पहला है सोशलिस्ट और फॉरवर्ड ब्लॉक मेंबर्स। सोशलिस्ट तो कब से ही बोल रहे थे, खासकर जो कम्युनिस्ट हैं वो तो कब से बोल रहे थे कि वायलेंट गतिविधियां करो। लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जब जर्मनी ने रशिया पर अटैक किया और रशिया में कम्युनिस्ट गवर्नमेंट है, तो जो कम्युनिस्ट लीडर्स है वो फ्लिप हो गए। उन्होंने बोल दिया कि अब ये रशिया के खिलाफ हो गया युद्ध, तो हम अब अंग्रेजी गवर्नमेंट के साथ हैं। तो वहां पर कम्युनिस्ट लीडर्स जो हैं वो लॉयलिस्ट हो गए अंग्रेजी गवर्नमेंट के। लेकिन जो सोशलिस्ट हैं वो तो इंपीरियलिस्ट गवर्नमेंट के खिलाफ थे, वो कैपिटलिज्म के खिलाफ थे, राइट। सो रशिया भी कैपिटलिस्ट, रशिया भले ही सोशलिज्म और कम्युनिज्म का जो है वो फेवर कर रहा हो, लेकिन धीरे धीरे कैपिटलिज्म की तरफ रशिया भी बढ़ रहा था। सेम तरीके से ब्रिटेन और फ्रांस और जर्मनी ये सब कैपिटलिस्ट हैं, तो सोशलिस्ट वर अगेंस्ट। उसके अलावा फॉरवर्ड ब्लॉक जो एस्टेब्लिश किया गया है सुभाष बोस द्वारा, उसके जो मेंबर्स हैं उन्होंने भी सपोर्ट किया, किसमें, इन अंडरग्राउंड एक्टिविटीज में, क्योंकि वो तो चाहते ही थे कि वायलेंस हो। और गांधी जी ने किसी को रोका नहीं, गांधी जी ने पहले रोका, बाद में नहीं, क्योंकि गांधी जी को पता था कि अब जो है वो पक चुका है माहौल, क्योंकि अब जो वायलेंस होगा ना, क्योंकि जो कंस्ट्रक्टिव वर्क किया है ना, जो इंडिविजुअल सत्याग्रह किया है, उसमें गांधी जी ने बहुत जो है वो बहुत केयरफुली कंस्ट्रक्ट किया था। प्लस दूसरी साइड मुस्लिम लीग अपना पाकिस्तान बनाने में उलझी हुई थी, ठीक है। अब यहां पर क्रिटिसाइज किया जाता है कि क्योंकि हिंदू महासभा ने क्रिटिसाइज किया है कांग्रेस को कि आप जो है वो यहां पर quit india चलाने में लगे हुए थे, उधर मुस्लिम लीग ने क्या बना दिया, पूरा का पूरा पाकिस्तान बनाने का प्लान बना लिया, आपने उसका सपोर्ट क्यों नहीं किया। तो यहां पर कई इतिहासकारों ने डॉक्यूमेंट किया है कि ये जो है वो सोचा समझा पैंतरा था। मैंने बोला ना, पाकिस्तान बनाया जाना, बनाया जाना अंग्रेजों और भारतीय कुछ लीडर्स की मिलीभगत मानी जा सकती है, क्योंकि as a buffer land Pakistan का बनाया जाना जरूरी था ताकि जो सेंट्रल एशिया है या जो मिडल ईस्ट है उसका असर भारत पर ना हो, या रशिया या जर्मनी या टर्की जो है वो अफगानिस्तान के रास्ते भारत में एंटर ना कर जाए। इसलिए अंग्रेजों को एक बफर बनाना जरूरी था और पाकिस्तान को बफर की तरह बनाया गया। इसलिए भारतीय लीडर्स ने अवॉइड किया कि अगर वो पाकिस्तान बनाने का काम कर रहे हैं तो उन्हें करने दो। खैर इन इन सब मुद्दों पे आगे आने वाले सेशन में मैं डिटेल में बताऊंगा, लेकिन यहां पर आपको केवल इतना समझना है कि पाकिस्तान जो मुस्लिम लीग है वो पाकिस्तान बनाने में लगी रही। मुस्लिम लीग ने कंडेम किया quit india movement को, अपना वो अलग जो है वो पाकिस्तान बनाने के लिए रेजोल्यूशन पास करवाने के लिए पूरा का पूरा जो है वो मूवमेंट इकट्ठा कर रहे थे। लेकिन, लेकिन यहां पर कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में अंडरस्टैंडिंग ये थी कि कम्युनल दंगा नहीं होने देना, हमने quit india चलाना है, आपको पाकिस्तान बनाना है, आपको हम काम करने दे रहे हैं, लेकिन दंगा नहीं होना चाहिए, लड़ाई झगड़ा नहीं होना चाहिए। और वही quit india देखने में मिला कि कम्युनल राइट्स हुए ही नहीं भारत में, ठीक है। तो यहां पर पता चलता है कि अगर भारतीय चाहते तो दंगा रुकवा सकते थे, ठीक है। अंग्रेजी सरकार के अन-, मतलब अंग्रेजी सरकार के बहकावे में आकर ही दंगे होते हैं हर बार। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, अब द पार्टिसिपेंट कौन कौन से हैं? Socialist, forward bloc members, Gandhi ashramites. देखिएगा यहां पर गांधी जी के सपोर्टर्स भी इसमें उतर गए, जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, मदन मोहन मालविया, ये सब लोग उतरे हुए थे इसमें, ठीक है। राजेंद्र प्रसाद, खैर इन बड़े-बड़े लीडर्स को तो जेल में डाल दिया गया था, लेकिन जो इनकी फर्दर चेंज थी, इनके जो फर्दर जो हैं वो लिफ्ट, इनके जो लेफ्टिनेंट्स थे या इनके जो सबॉर्डिनेट्स थे, उन्होंने इन अंडरग्राउंड एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट किया है। बड़े-बड़े लीडर्स को तो जेल में डाल दिया हुआ था, राइट, लेकिन इन अबुल कलाम आजाद, इन सब लीडर्स, लीडर्स को जेल में रखा हुआ था, लेकिन इनके जो सबॉर्डिनेट्स हैं वो लगे हुए थे काम पर अंडरग्राउंड एक्टिविटीज में। तो गांधी जी के आश्रमाइट्स जो है वो इन वायलेंट एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट कर रहे थे। Revolutionary nationalist and local organisation in Bombay, Poona, Satara, Baroda and other parts of Gujarat, Karnataka, Kerala, Andhra, United Province, Bihar and Delhi. हर जगह अंडरग्राउंड एक्टिविटीज चल रही है। देख रहे हैं आप जितने भी इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल सेंटर्स हैं, फिर से सुनिएगा, Bombay, Poona, Satara, Baroda and parts of Gujarat, Karnataka. Parts of Gujarat मतलब जैसे कि बारदोली, अहमदाबाद, ठीक है, सूरत वगैरह, वो सब, कर्नाटका, केरला, आंध्रा, यूनाइटेड प्रोविंस, बिहार और दिल्ली, हर जगह ये अंडरग्राउंड एक्टिविटीज हो रही थी।
नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, the main responsibilities, sorry not responsibility but personalities, the main personalities taking up underground activities. अब देखिएगा मुख्य लीडर्स कौन-कौन थे। राम मनोहर लोहिया जो कि गांधी जी के सपोर्टर है, जयप्रकाश नारायण जो कि सोशलिस्ट भी हैं लेकिन गांधी जी के सपोर्टर है, अरुणा आसिफ अली जो कि गांधी जी के सपोर्टर्स हैं, उषा मेहता, बीजू पटनायक, छोटू भाई, छोटू भाई पुरनायक, अच्युत पटवर्धन, सुचेता कृपलानी, आर पी गोयनका, ये सब लीडर्स सोशलिस्ट हैं और गांधीयन आइडियोलॉजी से इन्फ्लुएंस्ड भी हैं, लेकिन ये सब वायलेंस में उतरे हुए हैं। Usha Mehta started an underground radio in Bombay. अब एक अंडरग्राउंड रेडियो जो है वो एस्टेब्लिश किया गया था बॉम्बे में, जिसकी रेंज मद्रास तक थी, उसे मद्रास तक सुना जा सकता था, ताकि ये जो पूरे अंडरग्राउंड एक्टिविटीज हो रही हैं इसे कोऑर्डिनेट किया जा सके। और उषा मेहता वो रेडियो कंट्रोलर थी जो ये सारी रेडियो पे ब्रॉडकास्ट कर रही थी, सारी गतिविधियाँ जो हैं वो कॉरस्पॉन्ड करवा रही थी, जिसका सरकार को पता तो था लेकिन उसे पकड़ नहीं पा रही थी सरकार। अंत में सरकार ने जाके उसे भी पकड़ लिया। ठीक है, नेक्स्ट चीज, this phase of underground activity was meant to keep up popular morale by continuing to provide a line of command and guidance to distribute arms and ammunition. ये जो अंडरग्राउंड एक्टिविटीज हैं ये जनता को जोड़े रखने के लिए थी, क्योंकि जब तक पॉपुलर लीडर्स जो हैं वो जेल में हैं, ऐसा ना हो कि जनता का जोश जो है वो ठंडा पड़ जाए या जनता जरूरत से गलत डायरेक्शन में वायलेंट ना हो जाए, कम्युनल राइट्स ना फैल, फैल जाए, इसीलिए एक डायरेक्शन प्रोवाइड की गई। ठीक है, कंस्ट्रक्टिव वर्क भी किए जा रहे थे, जनता को जोड़ा जा रहा था, सबको सिविल डिसोबीडियंस के बारे में बताया जा रहा था, लेकिन वायलेंस भी किया जा रहा था। वायलेंस किस तरह का? ऐसा नहीं है कि अंग्रेजी अफसरों को मार दिया जा रहा था, नहीं, लेकिन अंग्रेजी प्रॉपर्टीज को नुकसान पहुँचाया जा रहा था। ऐस, ऐसी बात नहीं है, अंग्रेजी अफसर भी मरे हैं, लगभग 900 के आसपास जो है वो 900 से 1000 के बीच में आंकड़ा है, ठीक है, कि इतने जो है वो पुलिस वाले और सैनिकों को मिलाकर जो है वो सबकी मृत्यु हुई है। लेकिन, लेकिन भारतीयों की भी कईयों की जाने गई हैं, लगभग 10,000 जाने भारतीयों की। तो वायलेंस भी ठीक ठाक हुआ है, ऐसा नहीं है कि वायलेंस नहीं हुआ, देयर वाज अ वायलेंस, ठीक है, वायलेंस था वहाँ पे। नेक्स्ट देखिएगा, अब जो दूसरा फेज मैंने आपको बताया, पहला फेज क्या था? पहला फेज था शहरी लेवल पर वायलेंस, दूसरा फेज था ग्रामीण लेवल पर जो मूवमेंट मूव किया है। अब ग्रामीण लेवल पर जहाँ जहाँ पर लोकल लीडर्स ने अपनी गवर्नमेंट एस्टेब्लिश करने में कामयाब रहे, वहाँ पर लोकल लीडर्स ने एक पैरेलल गवर्नमेंट एस्टेब्लिश कर ली, यानी कि शहरों से गाँवों से अंग्रेजों को खदेड़ दिया गया और उसकी जगह एक पैरेलल गवर्नमेंट जो है वो एस्टेब्लिश कर दी गई, यानी कि वहाँ पर एक इंडिजिनस गवर्नमेंट एस्टेब्लिश कर दी गई। आइए उसका कुछ एग्जांपल्स देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है quit india movement के साथ पैरेलल गवर्नमेंट, ठीक है। पहला देखिएगा बलिया में, Ballia is in east UP, अगस्त 1942 में एक हफ्ते के लिए for a week under Chittu Pandey, जो कि गांधी जी के सपोर्टर्स थे, सपोर्टर थे, गांधीयन थे एक, he got many Congress leaders released. Congress leaders को जेल से छुड़वाया भी, ठीक है। इन्होंने चुपचाप जो है वो वहां के जो भी कलेक्टर था उससे जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन अपने कंट्रोल में ले लिया, लेकिन एक हफ्ते बाद अंग्रेजी सरकार ने फिर से अपना एडमिनिस्ट्रेशन बना लिया वहां पर। तो यहाँ पर लगभग एक हफ्ते तक अंग्रेजी सरकार जो है वो हट गई थी। कहाँ से? बलिया से। सेकंड देखिए तमलुक में, जो कि मिदनापुर में है, दिसंबर 1942 टू सितंबर 1944, देख रहे हैं दो साल, दिसंबर 1942 से सितंबर 1944, सो लगभग डेढ़ साल। जातीय सरकार undertook cyclone relief work, sanction grants to school, supplied paddy from the rich to the poor, organised Vidyut Vahinis. अब विद्युत वाहिनीज जो है वो एक तरह की आर्म्ड फोर्स है, ठीक है। तो इन्होंने बेसिकली एक पैरेलल गवर्नमेंट एस्टेब्लिश कर ली और due to the remoteness of Tamluk, ठीक है, तमलुक जो है वो इतना दूर है कि अंग्रेजी सरकार विश्व युद्ध में उलझी हुई है, जो मेनलैंड भारत में जो दंगे हो रहे हैं उसको कंट्रोल में, कंट्रोल करने में लगी हुई है, तो तमलुक तक जो है वो उनका ध्यान गया ही नहीं। इसलिए तमलुक में एक पैरेलल गवर्नमेंट लगभग डेढ़ दो सालों तक चलती रही और उन्होंने जनता को रिलीफ प्रोवाइड करने के काम किए, जनता को राशन प्रोवाइड किया, एजुकेशन के सर जो है वो सर, एजुकेशन से रिलेटेड सरप्लस प्रोवाइड किया, उसके अलावा जस्टिस वगैरह देने का काम किया और एक ओवरऑल अपनी तरफ से एक एडमिनिस्ट्रेशन एस्टेब्लिश करने की कोशिश करी और अंग्रेजी सरकार से कॉरेस्पॉन्डेंस बंद रखी अपनी बिल्कुल, ठीक है। आगे देखिए सतारा में मिड 1943 से 45 तक सतारा में प्रति सरकार नाम की एक पैरेलल गवर्नमेंट जो है वो एस्टेब्लिश हुई, was organise under the leaders like Y B Chavan, Nana Patil, ठीक है। वाई बी चवन और नाना पाटिल जैसे लीडर्स के अंदर प्रति सरकार सतारा में एस्टेब्लिश हुई, जहां पर देखिए किस तरह के काम हुए। विलेज लाइब्रेरीज एंड न्यायदान मंडल, यानी कि जुडिशरी सिस्टम जो है वो एस्टेब्लिश किया गया, विलेज लेवल पर लाइब्रेरीज जो है वो एस्टेब्लिश की गई, वर ऑर्गेनाइज्ड प्रोहिबिशन कैंपेन्स यानी नशा मुक्ति कैंपेन जो है वो चलाए गए, नशाबंदी कैंपेन चलाए गए। उसके अलावा गांधी मैरिजेस कराई गई। गांधी मैरिजेस का मतलब क्या हुआ? गांधी मैरिजेस का मतलब होता है कि अनटचेबल्स की मैरिजेस जो है वो कराई गई, कास्ट मतलब कास्ट के बेसिस को छोड़कर जो है वो मैरिजेस की गई। सो दैट मीन्स कास्ट के बाउंड से बाहर निकलकर जो है वो शादियां की जाए। उस समय तो उन्हें गांधी मैरिजेस कहा जाता था, क्योंकि गांधी जी इस तरह की शादियां जो है वो करवा रहे थे अपने हरिजन सेवा संघ के तहत, जब वो हरिजनों की सेवा कर रहे थे, राइट। सो यहां पर एग्जाम्पल बनता है कि ये विद्युत वाहिनी क्या है और ये कहां पर थी। तो विद्युत वाहिनी एक तरह का आर्म्ड फोर्स है और ये हमने एग्जाम्पल देखा मिदनापुर में, ठीक है, तमलुक। उसके अलावा गांधी मैरिजेस कहाँ हुई है, तो आपके पास एग्जाम्पल होना चाहिए।
ठीक है, एक हफ्ते के लिए सरकार अगस्त में कहाँ, पैरेलल गवर्नमेंट कहाँ बनी थी, तो वो एग्जाम्पल भी आपके पास है। तो ये डायरेक्ट सवाल बनते हैं इन्हीं पॉइंट्स पे। ये आ गए आपके फैक्ट्स, ठीक है। तो मैंने बोला था ना, ज्यादातर हो सकता है कि सारे फैक्ट्स में इकट्ठा ना कर पाता हूं, क्योंकि ऐसा मुमकिन नहीं है कि सारी चीजें एक जगह पर फैक्ट सारे इकट्ठा हो जाए, लेकिन कॉन्सेप्ट प्रिपेयर करने का काम मेरा जरूर है। मैं आपका कॉन्सेप्ट, क्योंकि फैक्ट एक ऐसी चीज है जो अगर आप दो दिन, दो हफ्ते, तीन हफ्ते नहीं पढ़ोगे तो भूलना शुरू हो जाओगे, इसलिए फैक्ट को रिवाइज करना पड़ता है। लेकिन concept is something that remains with you, concept आपका जुड़ा रहता है आपके दिमाग में, ठीक है। उसको हो सकता है कि थोड़ा बहुत धुंधला हो जाए, लेकिन उसको जब आप रिवाइज करेंगे तो फिर से वो अच्छे से रिफ्रेश हो जाता है। लेकिन स्टिल कॉन्सेप्ट की डीप समझ होनी जरूरी है। अगर कॉन्सेप्ट प्रिपेयर नहीं है ना आपका, तो आप फैक्ट जो है वो इफेक्टिवली मेमोराइज नहीं कर सकते। अगर आपका कॉन्सेप्ट एक बार दिमाग में सेट हो गया ना, तो उसमें फैक्ट जो है वो लगातार फिट होते जाएंगे। तो अगर आपको अपनी प्रिपरेशन जो है वो वेल ऑर्गेनाइज्ड तरीके से करनी है, तो कॉन्सेप्ट बेस्ड जो है वो फैक्ट को, फैक्ट को कलेक्ट करने का जो बेस है वो कॉन्सेप्ट का रखो। पहले कॉन्सेप्ट समझो कि घटनाएं घटी क्या थी, ठीक है, सारे के सारे जो है वो दृष्टिकोणों को समझने की कोशिश करो, फिर उसके बाद उसमें फैक्ट्स को डालेंगे तो बहुत बेहतरीन तरीके से ऑर्गेनाइज होगा, बहुत बेहतरीन तरीके से जो है वो आपकी मैनेज होगी पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन, जो मैं कोशिश कर भी रहा हूँ कि सारी चीज़ें जोड़ूं। अब आपको लगेगा कि बहुत ज़्यादा हैपहैजर्ड है, क्या फ्लो है, क्या मैनर है, समझ नहीं आ रहा, लेकिन आगे एक सेशन में लेकर आऊँगा जिसमें पूरा का पूरा फ्लो चार्ट के माध्यम से मैं कनेक्ट कर दूंगा स्टोरी, वहां पर आपका जुड़ जाएगा सब कुछ, राइट। आपको पता चल जाएगा कि किसके बाद क्या पढ़ना है, किसके साथ क्या पढ़ना है, है ना, साथ में पढ़ना और बाद में पढ़ना, बाद में या पहले क्या पढ़ना है, राइट। तो वो पूरा का पूरा एक फ्लो चार्ट, एक ब्रेन मैपिंग के माध्यम से मैं वो सारा जो है वो आपको एक पूरा का पूरा फ्लो चार्ट कवर करा दूंगा इतिहास का, मॉडर्न का अलग, एंशिएंट का अलग, अर्ली मेडाइवल का अलग, मेडाइवल का अलग, वर्ल्ड हिस्ट्री का अलग। लेकिन पहले हमें कॉन्सेप्ट थरोली तैयार करना है, कॉन्सेप्ट पता होने चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिएगा, active help was provided by businessman. अब जो यहां पर बिजनेसमैन है, मैंने बोला ना सबको ये दिखना शुरू हो गया था कि अब वो समय आ गया है जब अंग्रेज चले जाएंगे, तो जितने भी जमींदार है, बिजनेसमैन है, भारतीय शासक हैं बहुत सारे, उन्होंने अब कांग्रेस के कॉज में मदद करनी शुरू कर दी। क्यों? क्योंकि अब उन्हें पता था कि अब हमें कांग्रेस के गुड ग्रेसेस की जरूरत है, क्योंकि कांग्रेस जब शक्ति में आएगी अंग्रेजों के जाने के बाद तो हमारा भी ध्यान दे, इसीलिए हमें एटलीस्ट हम गिनाने लायक तो हो जाएं कि हमने quit india movement में या तुम्हारे मूवमेंट में जो हमने यहाँ यहाँ साथ दिया, तो अब हमारा साथ दो। तो इसलिए बिजनेसमैन, जमींदार वगैरह अब जो है वो मूवमेंट में उतर गए। क्यों? क्योंकि अब अंग्रेजी सरकार कमजोर हो गई थी। तब तक वो अंग्रेजों के साथ इसलिए थे क्योंकि उन्हें लगता था कि कांग्रेस हमें आज़ादी जो है वो नहीं दिला सकती अभी, ठीक है, इसलिए अंग्रेजों का साथ देना हमारे लिए फायदेमंद है। लेकिन जब अंग्रेज कमजोर होते हुए देखे तो इन्हीं सब जितने भी सेक्ट्स हैं सोसाइटी के, इन्होंने कांग्रेस का साथ देना शुरू कर दिया या जनता का इस मास मूवमेंट में साथ देना शुरू कर दिया। कांग्रेस का तो ये मूवमेंट था ही नहीं, क्योंकि कांग्रेस के बड़े लीडर्स तो सारे जेल में थे, ये मूवमेंट था लीडरलेस, ये मूवमेंट था जनता का। ये मूवमेंट वो 30 सालों की तैयारी थी जो जनता को सिखाया गया था कि ऐसे समय में आपको करना क्या है, और लोगों ने बखूबी जो है वो निभाया अपने रोल को। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट आता है active help was provided by businessman through donations, shelters and material help. ठीक है, डोनेशंस प्रोवाइड करी, शेल्टर प्रोवाइड किए। क्यों? क्योंकि जो अंडरग्राउंड लीडर्स है ना, अंडरग्राउंड लीडर का मतलब क्या है कि सब कुछ तो इलीगल है, सारे लीडर्स को जेल में डाला जा रहा है, तो अब ये छुप छुप के काम कर रहे हैं, भेस बदल बदल के घूम रहे हैं। ठीक है, तो जो बिजनेसमैन लोग हैं उन्होंने मदद करनी शुरू करी, जो जमींदार लोग हैं उन्होंने शेल्टर्स प्रोवाइड करने शुरू करे। ठीक है, जमींदार लोगों ने जो है वो सप्लाईज देनी शुरू करी पैसे की, हथियारों की। ठीक है, और जो जमींदार हैं बड़े बड़े, उन्होंने अंग्रेजों को, अंग्रेजों का साथ देना मना कर दिया, क्योंकि पिछले मूवमेंट्स में चाहे वो सिविल डिसोबीडियंस हो, नॉन कोऑपरेशन हो, या कितने जो भी बीच में बड़े रेवोल्यूशनरी घटनाएं घटी हैं, वहां पर जमींदारों ने अपने खुद के पर्सनल गार्ड्स जो हैं वो अंग्रेजों को दिए हैं लड़ने के लिए या मूवमेंट को सप्रेस करने के लिए। लेकिन यहां पर जमींदारों ने वो अंग्रेजों के साथ कोऑपरेशन करना बंद कर दिया। ठीक है, this was something novel that has happened in quit India movement. Next point देखिएगा, उसके अलावा स्टूडेंट्स ने कुरियर्स, कुरियर्स की तरह काम किया, यानी कि स्टूडेंट्स के माध्यम से सामान एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाया गया। ठीक है, उसके अलावा सिंपल विलेजर्स ने सरकार को इंफॉर्मेशन देने से मना कर दिया। ठीक है, गवाही देने से मना कर दिया। क्यों? क्योंकि सरकार जो है वो मुस्लिमों की सेटलमेंट्स का इस्तेमाल करती थी भारतीयों को भड़काने के लिए, और भारतीयों की सेटलमेंट्स का इस्तेमाल करती थी मुस्लिमों को भड़काने के लिए। तो यहाँ पर मुस्लिम पीजेंट्री ने अपने गांवों में शरण प्रोवाइड करी ऐसे मूवमेंट्स को, ऐसे, अ, नेशनलिस्ट को जो ये अंडरग्राउंड एक्टिविटीज कर रहे थे, भले ही वो मुस्लिम ना हो, क्योंकि मुस्लिम लीग ने एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं किया इसमें, लेकिन मुस्लिम जनता ने पार्टिसिपेट किया। मुस्लिम जनता ने बड़े लेवल पर पार्टिसिपेट नहीं किया, लेकिन सपोर्ट जरूर किया, राइट। तो आप ये बोल सकते हैं कि मुस्लिम लीग और मुस्लिम जनता भले ही एक्टिव लेवल पर पार्टिसिपेट ना किया हो, लेकिन उन्होंने रिजेक्ट भी नहीं किया और उन्होंने अपोज भी नहीं किया और अंग्रेजों का साथ भी नहीं दिया। तो एक न्यूट्रलिटी उन्होंने बना के रखी। ठीक है, नेक्स्ट चीज देखिएगा। उसके अलावा पायलट्स और ट्रेन ड्राइवर्स, जो अंग्रेजी ट्रेन ड्राइवर्स हैं, अंग्रेजी पायलट्स हैं, उन्होंने भारतीयों के सामान लाने ले जाने में मदद करी। गवर्नमेंट ऑफिशियल इंक्लूडिंग पुलिस ने जो है वो सीक्रेट इंफॉर्मेशंस इन, अ, मतलब रेवोल्यूशनिस्ट को प्रोवाइड करी। आगे देखते हैं, अब एक्सटेंट देखते हैं मास पार्टिसिपेशन का कि कहां कहां तक जो है वो जुड़ा हुआ था, कितने लोग इस मा-, इस पूरे के पूरे मूवमेंट्स के साथ जो है वो जुड़े हुए थे। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं द पार्टिसिपेशन कई लेवल पर था। यूथ का देखिए, स्पेशली द स्टूडेंट्स of schools and colleges remained in forefront. Youth जो है वो बड़े लेवल पर जुड़ा हुआ था। दूसरी चीज, women specially school and college girls actively participated, और उसमें से जो ऑनरेबल मेंशंस हैं वो अरुणा आसिफ अली, सुचेता कृपलानी, उषा मेहता, रिलेटिवली यंग जो है वो लीडर्स थी। उसके अलावा workers went on strikes and face repression. Workers strike पे गए, लेकिन अंग्रेजी सरकार और जो मिल ओनर्स है उन्होंने उन पे प्रेशर डाला कि वापस जो है वो काम शुरू करो, क्योंकि युद्ध चल रहा है, प्रोडक्शन रुकना जायज नहीं था अभी। Peasants of all strata were at the heart of movement. Youth दो, दो जो है वो सोसाइटी के सेक्ट जो है वो सबसे ज्यादा एक्टिव थे, एक तो यूथ और दूसरा पीजेंट, सारे मजदूर, क्योंकि उनके पास खोने को कुछ बचा नहीं था, भुखमरी फैली हुई है, कमाने को जमीन नहीं है, और ये आखिरी में नजर आ रहा था कि अब अंग्रेजी सरकार जाने वाली है, क्योंकि साउथ ईस्ट एशिया से चली गई थी तो भारत से भी जाने वाली है, ठीक है। इसलिए पूरा का पूरा जो है वो पीजेंट्री उतर गई कि अब करो या मरो। गांधी जी ने बोल ही दिया है करो या मरो, तो हम मर ही जाएंगे, कोई बात नहीं, वैसे भी हमारे पास खोने को कुछ बता नहीं, बचा नहीं। उसके बाद जमींदारों ने पार्टिसिपेट किया, जैसे मैंने आपको बताया। These peasants concentrated their offensive on symbols of authority and there was complete absence of anti-zamindar violence. जमींदारों के खिलाफ वायलेंस हुआ ही नहीं। क्यों? क्योंकि जमींदारों ने पीजेंट्री का साथ देना शुरू कर दिया। जमींदारों ने बोल दिया कि आप जो है वो टैक्स हमें कम से कम दो, हम आपको सपोर्ट देते हैं, हम आपको पैसे देते हैं, हम आपको हथियार प्रोवाइड करते हैं, आप बस मूवमेंट जारी, जा, जारी रखिए, हम अंग्रेजों का सपोर्ट नहीं करेंगे, हम अंग्रेजों को खबर नहीं देंगे, अंग्रेजों के खबरी की तरह काम नहीं करेंगे। इसीलिए एंटी जमींदार मूवमेंट नहीं हुआ, जमींदारों के खिलाफ यह मूवमेंट घूमा ही नहीं, ठीक है। तो इस तरह स्ट्रक्चराइज किया गया था गांधी जी द्वारा कि हिंदू मुस्लिम क्लैश भी ना हो, पीजेंट्री और जमींदार क्लैश भी ना हो, जो कि अंग्रेजी सरकार करवाती आ रही है। भारतीय कृषकों को भारतीय जमींदारों से लड़वाते आना, भारतीय हिंदुओं को भारतीय मुस्लिमों से लड़वाते आना, ये दोनों ही चीजें जो है वो quit india movement में नहीं हुई। इसीलिए अंग्रेजी सरकार भड़की हुई थी, ये हो क्या रहा है, हमारे सारे पैंतरे जो है वो उल्टे पड़ गए, ठीक है। आगे देखिए, नेक्स्ट चीज है government officials, especially those belonging to lower levels in police and administration, participated, resulting in erosion of government loyalty. Government की तरफ गवर्नमेंट ऑफिशियल्स की लॉयल्टी खत्म। जो पुलिस वाले हैं उन्होंने भारतीयों की तरफ सिंपैथी दिखानी शुरू करी। जो जेल में भारतीय बंद थे उनको मारा पीटा कम गया, उनके प्रति जो है वो थोड़ी सहानुभूति दिखाई गई। तो मैंने बोला ना, अब अंग्रेजी सरकार जाती हुई दिख रही है तो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने भी भारतीयों का साथ देना शुरू करा। अदरवाइज पहले पुलिस पुलिस वालों ने भी मारने पीटने के मजे ले लिए, ठीक है, खुल के जो है वो भारतीयों को पीटा गया। लेकिन इस बार जो है वो ज्यादा प्रताड़ित भी नहीं किया गया भारतीयों को। तो यहां पर हमें एक जो है वो ट्रेंड चेंज होता हुआ नजर आया।
ठीक है, नेक्स्ट चीज देखिए, Muslims helped by giving shelter to underground activities. Muslims ने अंडरग्राउंड एक्टिविटीज के लिए जो है वो जो एक्टिविस्ट हैं उनको शेल्टरिंग प्रोवाइड करी। There were no communal clashes, no communal clashes, no anti zamindar violence. ये दो बहुत बड़ी अचीवमेंट है quit india movement की, कि हिंदू मुस्लिम दंगे ही नहीं हुए और जमींदारों के खिलाफ दंगा नहीं हुआ। दैट मीन्स भारत के जो भारत की जनता है वो आपस में नहीं, नहीं लड़ी, वो अंग्रेजों के खिलाफ ही लड़ती रही थ्रू आउट। ठीक है, तो ये गांधी जी द्वारा बहुत बेहतरीन तरीके से स्ट्रक्चर्ड था मूवमेंट, बहुत बेहतरीन तरीके से। ठीक है, आगे देखिए, इसीलिए ऐसे ही नहीं गांधी जी को जीनियस कहा जाता था और ऐसे नहीं अंग्रेज गांधी जी से जो है वो इतना डरा करते थे। नेक्स्ट चीज देखिएगा, the communist did not join the movement. अब किस किस ने ज्वाइन नहीं किया? तो कम्युनिस्ट ने ज्वाइन नहीं किया क्योंकि मैंने आपको बताया कि रशिया जो है वो जर्मनी के खिलाफ लड़ रहा है और रशिया में कम्युनिस्ट की सरकार है और भारत के जितने भी कम्युनिस्ट हैं वो रशिया के गवर्नमेंट से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड है। इनफैक्ट वहीं से ही सीखा है उन्होंने कम्युनिज्म, कम्युनिज्म करना। तो उन्होंने कहा कि ये जो युद्ध है ये जनता की, जनता का युद्ध है, ठीक है, तो हम जो है वो अंग्रेजों का साथ देंगे क्योंकि ब्रिटेन और रशिया जो है वो अलाइड फोर्सेस है, जर्मनी के खिलाफ लड़ रही है और जर्मनी में कम्युनिज्म है। तो कम्युनिस्ट या सीपीआई ने भारत से जो है वो सपोर्ट हटा लिया, quit india movement, भारत में quit india movement से सपोर्ट हटा लिया अपना। The communist did not join the movement in the wake of Russia, where the communists were in power, being attacked by Nazi Germany. The communists began to support the British war against Germany and the imperialist war became the people's war. Communism या कम्युनिस्ट लीडर्स अंग्रेजी सरकार को इंपीरियलिस्टिक सरकार और विश्व युद्ध के शुरुआत में जब तक जर्मनी ने रशिया पर इन्वेड नहीं किया था तब तक इस युद्ध को इंपीरियलिस्टिक वॉर बोली जा रही थी और बॉम्बे में जो है वो स्ट्राइक पे स्ट्राइक कराए जा रहे थे, ठीक है। लेकिन जैसे ही रशिया पर अटैक हुआ तुरंत ये इंपीरियलिस्टिक वॉर जो है वो पीपल्स वॉर में बदल गई और बॉम्बे, अहमदाबाद, सूरत के मिल ओनर्स पर प्रेशर डाला गया और वर्कर्स पर प्रेशर डाला गया कि काम नहीं बंद होना चाहिए। किसके द्वारा? सीपीआई लीडर्स द्वारा, ठीक है। इसी के चलते के एम मुंशी ने कम्युनिस्ट लीडर्स पर सीआईडी भी लगवाई थी उनके पीछे, मैंने पिछले केस में आपको बताया था, क्योंकि कम्युनिस्ट लीडर्स पहले तो इंपीरियलिस्टिक जो है वो बता रहे थे मूवमेंट को और तब विरोध कर रहे थे, तब काम रुकवाने के चक्कर में थे मिलों में, और फिर बाद में बोल दिया कि दिस इज पीपल्स वॉर। तो ये जो फ्लिप किया उन्होंने ना एजेंडा को अपने, ये मतलब उनको जो है वो उनकी, उनके मोटिव्स को घेरे में ले आता है डाउट के, सीपीआई के मोटिव्स को, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट चीज, और किस किस ने सपोर्ट नहीं किया। The Muslim League oppose the movement fearing that if the British left India at that time the minorities would be oppressed by the Hindus. Muslim League ने इस मूवमेंट को अपोज किया क्योंकि उनको डर था कि अगर अंग्रेज चले गए तो हिंदू जो है वो मुस्लिम्स को नहीं जीने देंगे, इसलिए मुस्लिम, इसलिए मुस्लिम लीग जो है वो अपना अलग देश बनाने के चक्कर में लगे हुए थे। तो ये तो वैसे जनता को बताने का, जन, मैं आपको बता रहा हूँ ना, कोई भी चीज़ बड़े लेवल पर हो रही है तो स्ट्रेटेजी मान के चलिए, ठीक है। पाकिस्तान अगर बनाया जा रहा है तो वो एक स्ट्रेटेजी के तहत है, वो मियरली ये नहीं है कि एक मुसलमानों के लिए एक अलग रिप्रेजेंटेशन दे रहे हैं हम, नहीं, उसके पीछे बहुत गहरे जो हैं वो मोटिव्स हैं। वर्ल्ड हिस्ट्री में समझाऊंगा आपको कि क्यों हैं वो इतने गहरे मोटिव्स और ये कैसे जो है वो सरकार जो है वो आवाम को मैनिपुलेट करती है इन सब बेसिक ट्रिवियल हिंदू मुस्लिम, ठीक है, ऊंच नीच, इन सब जो आइडिया से कैसे जनता को बेवकूफ़ बनाया जाता है। अंग्रेजी सरकार ने भी बनाया और भारतीय सरकार ने भी बनाया, भारत में भी मनाया जा रहा है और पाकिस्तान में मनाया जा रहा है, और फ़ायदा जो है वो किन कैपिटलिस्ट को हो रहा है, वो सब चीज़ें हम इकॉनमी में समझेंगे, इकॉनमी में कनेक्ट करेंगे कैपिटलिस्ट लोगों को कैसे फ़ायदा हो रहा है, वर्ल्ड हिस्ट्री में कनेक्ट करेंगे बड़े लीडर्स को कैसे फ़ायदा हो रहा है, ठीक है। सो जुड़े रहिए, ठीक है, सुनते रहिए इन सारे सेशंस को, कॉन्सेप्ट क्लियर करते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है आपको ग्लोबल पर्सपेक्टिव बनाना, क्योंकि अगर आप भारत के लेवल, भारत में रहकर या भारत के लेवल का अगर आप इतिहास पढ़ते रहेंगे ना, तो आपकी सोच जो है वो एक बहुत लिमिटेड दायरे पे रहेगी, ठीक है। लेकिन जब आप ग्लोबल पर्सपेक्टिव से देखेंगे ना, ठीक है, जब आप यूरोप में बैठ के देखेंगे कि भारत में क्या हो रहा है, तो आप बिल्कुल अलग तरीके का खेल नजर आएगा आपको। साउथ ईस्ट एशिया के लिए जो यूरोपियन कैपिटलिस्ट है उनकी क्या पॉलिसी है अगले डेढ़ सौ दो सौ सालों की, हम डिस्कस करेंगे, या पिछले डेढ़ सौ दो सौ सालों की क्या पॉलिसीज है, उसके हिसाब से हम आगे की पॉलिसीज को थोड़ा सा जो है वो ब्रीफली हम उनको जो है वो प्रेडिक्ट करने की कोशिश करेंगे आगे आने वाले सेशन में, विश्व इतिहास में यानी वर्ल्ड हिस्ट्री में बताऊंगा वो सब टॉपिक्स को मैं, ठीक है। सो मुस्लिम लीग ने अपोज किया। नेक्स्ट हिंदू महासभा की बात करें तो हिंदू महासभा ने बॉयकॉट किया, क्योंकि हिंदू महासभा ने कांग्रेस को बोला कि आप जो है वो quit india movement में लगे हुए हैं, उधर मुस्लिम लीग अपना पाकिस्तान बनाने के चक्कर में लगा हुआ है, तो आप अपनी सारी एनर्जीज को आपने quit india में कंसंट्रेट कर दिया है, आपने खुली छूट दे दी है मुस्लिम लीग को कि अपना पाकिस्तान बनाओ, ये ऐसा क्यों हो रहा है हमें समझ नहीं आ रहा, आपने खुली छूट क्यों दे रखी है उन्हें, ठीक है। पहले तो आप बोलते हो बंटवारा नहीं होगा और अब आप उनको करने दे रहे हो, बंटवारे के प्रति जो है वो एक्शंस लेने दे रहे हो, विरोध नहीं कर रहे हो उस चीज़ का, तो ऐसा क्यों हो रहा है, आपकी पॉलिसीज क्यों चेंज हो गई, हिंदू महासभा को समझ नहीं आया ये हो क्या रहा है, ठीक है, तो इसलिए उन्होंने विरोध किया। नेक्स्ट चीज़, जो प्रिंसली स्टेट्स है उन्होंने ज़्यादा सपोर्ट नहीं शो किया, क्योंकि वो डर में थे, उनको ये था कि अगर भारत, वैसे तो हमने इतने सालों से अंग्रेज़ों का साथ दिया है, ठीक है, अब अगर अंग्रेज़ जाने लगे हम भारतीयों का साथ देंगे, तो अगर अंग्रेज़ चले गए तो क्या भारतीय हमें एक्सेप्ट करेंगे या नहीं, अगर हमने अंग्रेज़ों का साथ नहीं दिया अभी, ठीक है, और अगर अंग्रेजी सरकार हट गई तो हम लंदन कैसे जाएंगे फिर। तो यहाँ पर प्रिंसली जो है वो भी थोड़ा सा कंफ्यूजन में थे कि किसका साथ दे, कहाँ पर है हमारा बेटर। वो नेशनल, ऐसा नहीं है कि सभी नेशनलिस्टिक नहीं थे या सभी जो है वो उनके अंदर राष्ट्र की भावना नहीं थे, राष्ट्रवादी नहीं थे, लेकिन अपने हितों के बारे में भी सोचना जो है वो इंसान की नेचुरल प्रवृत्ति है और वही वो काम कर भी रहे थे, अपने हितों के बारे में सोच रहे थे। आगे देखिए, अब गवर्नमेंट ने कैसे रिप्रेस किया है सबको। गवर्नमेंट रिप्रेशन देखिए, although martial law was not applied the repression was severe. Martial law नहीं लगा हुआ था, लेकिन रिप्रेशन जो हुआ है वो मार्शल लॉ से परे था। Agitating crowd were lathi charge, tear gassed, fired upon. गोलियाँ चलाई गई, टीयर आँसू गैस गोले छोड़े गए, लाठियाँ बरसाई गई। The number of those killed is estimated at ten thousand. दस हज़ार के लगभग जो है वो भारतीयों की मौत हुई और लगभग नौ सौ से हज़ार के बीच में अंग्रेजियों, अंग्रेजी नॉट ब्रिटिशर्स, लेकिन जो ब्रिटिश ऑक्यूपेंसी या ब्रिटिश ऑफिशियल ऑक्यूपेंसी में जो भारतीय हैं उन कुल मिलाकर लगभग हज़ार लोग उनके भी मरे। प्रेस को जो है वो दफन कर दिया गया, गैग कर दिया गया था। Rebellious villages were fined heavily and many villages mass, many villages mass flogging was done. अब देखिए, जो गाँव जो हैं वो गाँव के गाँव अंग्रेजों का अंग्रेजों का साथ नहीं दे रहे थे, उनमें आग लगा दी गई, उन पर हैवी टैक्सेस लगा दी गई, उनको जो है वो खदेड़ दिया गया, गाँव के गाँव खाली हो गए। तो अंग्रेजों ने, मैंने आप ये, ये सारे पॉइंट्स मैंने ऑलरेडी जो है वो डिस्कस कर लिए। आगे देखते हैं, नेक्स्ट देखिएगा, आपके आगे आता है एस्टिमेट क्या है। अब एस्टिमेट लगाते हैं कि quit india movement ने क्या अचीव किया, क्या खोया। सबसे पहला देखते हैं लेफ्ट विदाउट लीडर्स। लीडर्स तो थे ही नहीं, there was no restraint and violence became common. Leaders नहीं थे, नॉन वायलेंस को प्रीच करने वाले गांधी जी तो पहले ही जेल में थे। सो दैट मीन्स वायलेंस जो है वो कॉमन हो गया। किसी ने बताया नहीं कितना वायलेंस करना है, गांधी जी ने इतना बोल के चले गए कि करो या मरो। अब गांधी जी ने यह नहीं बताया कि मरना पिट के मरना है कि पीट के मरना है, ठीक है, तो वायलेंस करना है नहीं करना है गांधी जी ने कुछ नहीं बोला। गांधी जी ने बोला कि अब देखो अपने विवेक का उपयोग करो, वायलेंस करना है नहीं करना है मुझे नहीं पता, quit india बस मैंने तो दे दिया तुम्हें मंत्र, डू और डाई है और आगे तुम संभालो, ठीक है। तो लीडर्स थे नहीं, वायलेंस तो होना लाजमी था। नेक्स्ट चीज, main storm centres of the movement were in eastern United Province, Bihar, Midnapore, Maharashtra, Karnataka. कहाँ कहाँ पर मुख्यतः जो है वो मूवमेंट एक्टिव था, तो ईस्टर्न यानी कि जो बिहार से लगता हुआ एरिया उत्तर प्रदेश का प्रेजेंटली, उसके अलावा बंगाल, असम और दक्षिण में या दक्कन में महाराष्ट्र और कर्नाटक, ठीक है। उसके अलावा पंजाब का जो एरिया है वो इतना ज़्यादा एक्टिव नहीं था क्योंकि लाहौर का एरिया जो है वो अंग्रेज़ों के लॉयलिस्ट हैं वो वहाँ, वहाँ पर ज़्यादा, ठीक है। राजपुताना जो है वो अंग्रेज़ों का लॉयलिस्ट है, हैदराबाद जो है वो अंग्रेज़ों का लॉयलिस्ट रहा है, ठीक है। त्रावणकोर जो मैसूर वगैरह है ये अंग्रेज़ों के लॉयलिस्ट रहे हैं, तो वहाँ पर ज़्यादा नहीं फैला। लेकिन जहाँ पर कांग्रेस की स्ट्रांग होल्ड है, बिहार में, यूनाइटेड प्रोविंस में, बंगाल में, महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, गुजरात, क्योंकि जो बॉम्बे प्रेसिडेंसी है वो पूरा हिस्सा है ना ये, ठीक है, यानी कि उसमें मध्य प्रदेश के कई एरिया आता है, गुजरात आता है पूरा, बॉम्बे नीचे तक पूरा, गोवा तक, ये सब जो है वो बॉम्बे प्रेसिडेंसी का हिस्सा है। तो यहाँ पर मूवमेंट जो है वो हैवी लेवल पर चला। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिएगा, Loyalty to government suffered considerable erosion. अब बाहर ऐसे भारतीय जो अंग्रेजों के वफादार रहे हैं थ्रू आउट पिछले साल, ऐसे जमींदार, ऐसे सरकारी ऑफिशियल्स, ठीक है, ऐसे जो हैं वो राजा महाराजा, उन सबने धीरे धीरे अंग्रेजों का हाथ छोड़ना शुरू कर दिया। क्यों? क्योंकि उनको अब ये लगना शुरू हो गया था कि अब अंग्रेजी सरकार जाने वाली है, तो अब हमें नेशनल मूवमेंट पे उतर जाना चाहिए ताकि हम गुड ग्रेसेस में रहें आगे आने वाली सरकार के, ऐसा ना हो कि वो हमारे हितों का हनन करें। ठीक है, तो अपना फायदा देखते हुए उन्होंने अंग्रेजों की लॉयल्टी छोड़नी शुरू कर दी। This also showed how deep nationalism has had reached. अब इस चीज को ऐसे भी पुट किया जा सकता है, ठीक है, कि लोगों के अंदर नेशनलिज्म की भावना आ गई, लेकिन ऐसा पुट किया जाना पूरी तरह से जस्टिफाइड नहीं रहेगा, क्योंकि हम मानव की नेचुरल प्रवृत्ति को जानते हैं। मानव जो है वो सर्वाइवल करना जानता है अच्छे से। तो जब उन्हें अंग्रेजों का साथ बढ़िया लगा तो लोगों ने अंग्रेजों का साथ दिया, और जब अंग्रेज हारते हुए दिख रहे थे तो लोगों ने नेशनलिस्ट मूवमेंट पर उतरना जो है वो सही समझा। ठीक है, so it was all about their personal self interest. ऐसा नहीं है कि सभी के साथ ऐसा है, लेकिन नेशनलिज्म की भावना भी जाग रही थी। ऐसा नहीं है कि नेशनलिज्म की भावना नहीं जाग रही थी। तो ऐसे भी पुट कर सकते हैं कि आप समाज के ऐसे तबके में नेशनलिज्म की भावना जाग रही थी जो कि पहले अंग्रेजों का लॉयलिस्ट था। ठीक है, अब वो नेशनलिज्म की भावना उनका सेल्फ इंटरेस्ट हो या उनकी नई जागृति हो, वो आप डिसाइड कर सकते हैं। ठीक है, वो आपका ओपिनियन बन सकता है, लेकिन ऐसा हुआ है। नेक्स्ट is the movement establish the truth that it was no longer possible to rule India without the wishes of Indians. यहां से पता चल गया कि अगर भारतीय चाहें तो अंग्रेजों का सिस्टम ठप कर सकते हैं। ठीक है, भारतीयों के बगैर भारत नहीं चल सकता। The element of spontaneity was higher than before, although a certain degree of popular initiative had been sanctioned by leadership itself, subject to limitations of the instruction. अब यहां पर बोला गया है कि क्या यह मूवमेंट स्पॉन्टेनियस था या नहीं था, या ज्यादा था या कम था। तो यहां पर आपका जवाब यह है, स्पॉन्टेनियस का मतलब क्या अचानक से हो गया क्या, क्योंकि लीडर्स तो सारे जेल में थे, लेकिन अचानक से कुछ नहीं हुआ है, क्योंकि गांधी जी 1940 से ही इंडिविजुअल सत्याग्रह करवा रहे थे, धीरे धीरे कंस्ट्रक्टिव वर्क गांधी जी करते आ रहे थे। उससे पहले सरदार पटेल, नेहरू, ठीक है, सी राजगोपालाचारी, राजेंद्र प्रसाद, ऐसे लीडर्स ने गांव-गांव में जाकर लोगों को यह बोलना पहले से ही शुरू कर दिया था कि मास स्ट्रगल आने वाला है, तैयार हो जाइए। ठीक है, उसके बाद जुलाई में वर्धा की मीटिंग और फिर अगस्त में जो गांधी जी ने सारे पॉइंट्स दिए हैं, तो दैट मींस ऑलरेडी जो है वो लोगों को पता था क्या कर रहा है, प्लस पिछले 30 सालों की ट्रेनिंग तो थी ही। ठीक है, तो लोगों को पता था कि क्या करना है। ठीक है, तो लोगों को पता था, लेकिन वो स्पार्क की जरूरत थी, वो स्पार्क जो है वो सबको अरेस्ट करके मिला और वो मूवमेंट जो है वो शुरू हो गया। ठीक है, so it was it was spontaneous. Yes, it was spontaneous. In fact, it was more spontaneous than civil disobedience and non-cooperation movement combined. लेकिन ये पीछे से चलती आ रही प्रिपरेशन का नतीजा भी था, तो दोनों के फैक्टर आप यहां पर डालेंगे, स्पॉन्टेनिटी भी थी plus it was well thought after और पहले से प्रिपेयर्ड भी था।
ठीक है, आगे देखते हैं, क्योंकि देखिए लीडर्स नहीं होंगे तो जो सपोर्टर्स है उनको इंप्रोवाइज करना पड़ा और उन्होंने अपने हिसाब से इंप्रोवाइज किया। जहां पर वायलेंस हुआ, वो गांधी जी ने कभी भी वायलेंस के बारे में बताया नहीं था। गांधी जी ने थोड़ी बोला था कि पटरा वटरा सब उखाड़ दो, ठीक है, लेकिन वो सब हुआ तो वो स्पॉन्टेनिटी थी, गांधी जी ने विरोध नहीं किया, ठीक है। गांधी जी ने यहां पर एक फास्ट जरूर किया, उसके बारे में समझाऊंगा मैं क्या था आगे आने वाले पॉइंट में, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, द एलिमेंट ऑफ स्पॉन्टेनिटी आ गया ये पॉइंट, ठीक है। Also the Congress had been ideologically, politically and organisationally preparing for the struggle for a long time. ये मैंने आपको बताया ही, जनता को आइडियोलॉजिकली, पॉलिटिकली और ऑर्गेनाइजेशनली प्रिपेयर जो है वो पहले से किया जा रहा था कांग्रेस के द्वारा। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, अगला पॉइंट आता है the great significance was the movement place the demand for independence and on the immediate agenda of the national movement. यानी इंडिपेंडेंस ही चाहिए और ये नहीं कि वॉर के बाद चाहिए, कभी चाहिए, अभी चले जाओ, quit india, भारत छोड़ो, अभी छोड़ दो भारत। अब हमें कोई कंस्टिट्यूएंट असेंबली कभी तुम बनाओगे, डोमिनियन स्टेटस देंगे, बाद में सोचेंगे, नन ऑफ दैट, अभी छोड़ो, ठीक है, अभी चाहिए इंडिपेंडेंस। नेक्स्ट चीज, after quit India there could be no retreat. Quit India के बाद जो है वो वापस जाने का कोई चांस नहीं बचा, क्योंकि जनता ने ओपनली डिक्लेयर कर दिया कि अब तो हम तुम्हारे साथ है ही नहीं, ठीक है, क्योंकि जनता के सभी वर्ग, मैक्सिमम सभी वर्ग ने जो है वो अपनी लॉयल लॉयल्टी जो है वो छोड़ दी थी, डिनाउंस कर दी थी अंग्रेजों के खिलाफ। तो अब क्लियरली जो है वो जनता का बड़ा हिस्सा, समाज का बड़ा हिस्सा अंग्रेजों के खिलाफ आकर खड़ा हो गया था, जो कि पहले अंग्रेजों के साथ था इतने सालों से। In this struggle the common people displayed unparalleled heroism and militancy. Common लोग, मैंने बोला ना, स्कूल के बच्चे, कॉलेज के बच्चे और उसके अलावा जो पीजेंट्री है, बहुत भयंकर जो है वो उन्होंने मिलिटेंसी करी, बहुत उन्होंने उपद्रव मचाया है, अंग्रेजों की प्रॉपर्टीज का बहुत नुकसान किया है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उन्होंने अंग्रेजों को पकड़ पकड़ के मारा है, लेकिन ऐसा हुआ है, वायलेंट की वायलेंस की घटनाएं हमें बिहार से, बंगाल से देखने को मिली है, जहां पर आरएएफ यानी रॉयल एयरफोर्स के जो मतलब पायलट्स है उनको जो है वो गांव वालों ने पीट पीट कर मार दिया। कई जगहों पर अंग्रेजी अफसरों पर जो है हमला हुआ है, उनके दफ्तरों में, उनके घरों में जा जाके उनको मारा गया है। तो वायलेंस की घटनाएं ऐसी हुई हैं, ठीक है, लेकिन बड़े लेवल पर नहीं हुई कि जान यही मतलब ये एजेंडा नहीं बनाया गया कि मारो फिरंगी को, कि मारना ही है फिरंगी को, भगाओ अंग्रेजों को। ये जो है वो कि भारत छोड़ो जो है वो बना, यानी ये नहीं था कि अंग्रेजों को मारना ही लोगों का एजेंडा था, अंग्रेजों का एडमिनिस्ट्रेशन रोक देना था एजेंडा लोगों का, अंग्रेजों को अपना वायलेंस दिखाना था उनकी पब्लिक प्रॉपर्टीज का नुकसान करके, ना कि अंग्रेजों को मार के। लेकिन कोलेटरल में अंग्रेज मर जरूर गए, ठीक है, और भारतीयों की भी मृत्यु हुई है। जहां पर दस हजार भारतीय मरे हैं वहां पर क्लैश, अगर दस हजार भारतीय मरे तो वायलेंट क्लैश हुआ है, और वायलेंट क्लैश में अंग्रेजों का मरना भी लाजमी ही था। तो ऐसा नहीं है। बाद में गांधी जी ने कंडेम किया कि इस तरह का वायलेंस नहीं होना चाहिए था, लेकिन शुरू में गांधी जी ने रोका नहीं, क्योंकि जब अंग्रेजों ने प्रेशर डाला ना गांधी जी पे कि गांधी जी वायलेंस रुकवाइए, गांधी जी ने व्रत ले लिया। गांधी जी ने किया इक्कीस दिन का फास्ट कि मैं जा रहा हूं फास्टिंग पे, तुम बहुत मुझ पे प्रेशर डाल रहे हो, और अगर मैं मर गया तो जनता और ज़्यादा वायलेंट हो जाएगी। ऐसे में जो अंग्रेजी सरकार है उसने बोला कि मर जाओ तुम। इनफैक्ट इनफैक्ट अंग्रेजी सरकार ने गांधी जी के क्रियाक्रम का जो है वो पूरा प्रबंध किया, गांधी जी की फ्यूनरल का पूरा जो है वो आयोजन किया। उन्होंने ऐलान किया कि आधे दिन की हम सरकारी दफ्तरों में छुट्टी कर देंगे, ठीक है, गांधी जी की शोभा यात्रा यहाँ से यहाँ तक निकलेगी, उनकी राख को हम जो है वो ऐसे मतलब हवाई मतलब यात्रा करवाएंगे उनकी अस्थियों को। तो अंग्रेजी सरकार ने अपनी तरफ से पूरी प्रिपरेशन करी। गांधी जी ने 21 दिन तक फास्ट किया, बहुत कमजोर हो गए थे गांधी जी, और फिर गांधी जी ने फास्ट जो है वो आखिरी में खुद ही तोड़ दिया। क्यों? क्योंकि ये फास्ट गांधी जी ने क्यों करा, क्यों था? क्योंकि धीरे धीरे जो मूवमेंट कमजोर होता जा रहा था। क्यों? मैंने बोला ना, पहले एक हफ्ते शहरों में, फिर दो महीने गांव में, और फिर अंडरग्राउंड एक्टिविटीज चल रही थी, ठीक है। तो वो लोगों के अंदर जोश वापस जगाना था, इसीलिए गांधी जी ने फास्ट किया। और जब गांधी जी को लगा कि मेरी तबीयत बहुत ज्यादा बिगड़ रही है, और बाकी लीडर्स के मनाने के बाद गांधी जी ने खाना जो है वो खा लिया, ठीक है। तो यहां पर गांधी जी ने दोहरा गेम खेला। गांधी जी को पता था कि अंग्रेजी सरकार इतनी बेशर्म हो गई है कि अब वो मेरे को मरने देंगे, इसलिए गांधी जी ने उस लिमिट तक वेट किया जहां तक वो बहुत ज्यादा ना कमजोर हो जाए। उसके बाद उन्होंने खुद ही अपना व्रत तोड़ दिया। और इससे हुआ क्या, इससे जनता जो है वो बहुत बड़े लेवल पर जुड़ गई, फिर से फिर से लोगों के अंदर जोश जाग गया। अंग्रेज जो गांधी जी की क्रियाक्रम का जो पूरा प्रोग्राम करके बैठे थे, वो फिर उनका आइडिया जो है वो फ्लॉप हो गया। इस बार गांधी जी ने डबल क्रॉस कर दिया अंग्रेजों को भी फिर से। तो अंग्रेज जो है, खासकर चर्चिल जो है वो परेशान हो गया था। वो बोलता था कि ये आधा नंगा फकीर है, इसने हमें परेशान करके रखा है, हम इसके आगे नहीं झुकेंगे। इसीलिए अंग्रेजी सरकार ने ये इस बार मन बना लिया था कि आप गांधी जी को मरने दो, इनफैक्ट हम इनके फ्यूनरल की तैयारी करते हैं, ठीक है। आगे देखिएगा, यही पॉइंट हम नेक्स्ट समझते हैं। गांधी जी के फास्ट की बात करते हैं। In February 1943 Gandhi started a fast as an answer to the to an exhortation by the government to condemn violence. The fast was directed against the violence of the state. Gandhi ji को बोला गया कि ये वायलेंस बंद करो। गांधी जी ने स्टेटमेंट दी है, वायलेंस तुम्हारे वजह से ही है, ये वायलेंस मैंने नहीं करवाया, ठीक है, मैंने तो कभी बोला ही नहीं वायलेंस करो, ठीक है। फिर अंग्रेजों ने कहा कि आपने बोला तो डू और डाई, मैंने मैंने तो खाली इतना बताया कि सिविल डिसोबीडियंस करना है और इस बार करते हुए मर जाना है हमने, मैंने ये थोड़ी कहा कि वायलेंस करो। जनता जो वायलेंस कर रही है ये आपके सप्रेशन की वजह से, आपने लोगों को खाना नहीं दिया, आपने लोगों को सैनिटेशन नहीं प्रोवाइड किया, हमारा भारत का सारा पैसा आप यूरोप में ले गए, यूरोप में फिर आप लड़ रहे हो, फिर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि भारतीय आपके युद्ध में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, अपना और पैसा खून दे, ऐसे थोड़ी चलेगा, ठीक है। इसीलिए हम, मैं नहीं रोकूंगा इस वायलेंस को, आप अपने आप हैंडल करो। और ऐसे में गांधी जी ने फास्ट कर दिया कि अगर आप मेरे पे ज़्यादा प्रेशर डालेंगे तो मैं अपनी जान दे दूंगा, और अगर मेरी जान गई तो ये वायलेंस और ज़्यादा बढ़ जाएगा।
ठीक है। और तो अंग्रेजों ने जो है वो गांधी जी का ब्लफ पकड़ लिया, उन्होंने बोला कि मरना चाहते हो तुम, मरो, हम तुम्हारा साथ देते हैं, हम तुम्हारा फ्यूनरल की अरेंजमेंट करेंगे। तो अब यहाँ गांधी जी ने सोचा कि अच्छा ये तो मेरा ही खेल उल्टा पड़ गया मेरे पे, तो इसको और तरीके से घुमाते हैं। गांधी जी ने मैसेज देने शुरू करे कि मैं जो है वो मर रहा हूँ, तुम लोग जाग जाओ, इकट्ठा हो जाओ। इससे हुआ ये कि जितना गांधी जी की तबीयत खराब होती गई उतना लोगों में रोष जो है वो जागता गया। हजारों के हिसाब से अंग्रेजी सरकार को जो है वो पिटीशंस गई कि गांधी जी को जो है वो जेल से रिहा किया जाए, उनका जो है वो ये व्रत तुड़वाया जाए, और मतलब लोग जो है वो जागरूक हो गए। जैसे जैसे गांधी जी की तबीयत खराब होती गई वैसे वैसे लोग जो है वो जागते गए। And this was the motive of the fasting. Fasting करने का मोटिव ही यही था कि लोगों के अंदर जो है वो जागृति जगाना। ठीक है, आगे देखते हैं next point. The popular response to the news of the fast was immediate and overwhelming. Protests were organized at home and abroad through hartal, demonstration and strikes. Three members of Viceroy Executive Council resigned. ठीक है, वायसराय एग्जीक्यूटिव काउंसिल के तीन भारतीय मेंबर्स ने रिजाइन कर दिया। यूएस ने, चाइना ने, यूएसएसआर ने अंग्रेजी गवर्नमेंट पर फिर से प्रेशर बनाया कि गांधी जी का भूख हड़ताल जो है वो तुड़वाओ तुम। ठीक है, जो लिबरल्स इंग्लैंड में बैठे हैं उन्होंने ब्रिटिश कैबिनेट में हल्ला मचा दिया कि गांधी जी की भूख हड़ताल को खत्म करवाओ। ठीक है, गांधी जी मरने नहीं चाहिए। गांधी जी एक मतलब आप मान सकते हैं ग्लोबल सेलिब्रिटी थे उस समय, इनफैक्ट आज तक भी हैं, ऐसा नहीं है कि वो आज उनकी जो है वो उनकी सेलिब्रिटी कम हो गई है कुछ, आज भी ग्लोबल सेलिब्रिटी हैं गांधी जी। नेक्स्ट देखिएगा, द फास्ट अचीव, फास्ट ने क्या क्या अचीव किया? पब्लिक मोरल वाज रेज्ड, जनता का जोश जो है वो फिर से जाग गया। Anti British feeling was high, जनता के अंदर ब्रिटिशर्स के खिलाफ वो फीलिंग आ गई कि ब्रिटिशर्स जो है वो अपने फायदे के लिए गांधी जी को मारने के लिए तैयार हैं। और अगर, अब अगर गांधी जी जैसे इतने प्रोमिनेंट बड़े लीडर्स की जान की परवाह नहीं है अंग्रेजों को, तो हम आम जनता की जान की तो क्या ही परवाह है उन्हें। ठीक है, आगे देखिए next point, an opportunity was provided for political activity. Gandhi ji ने ये जो व्रत करना भी एक इतना इतना बेसिक सी चीज है व्रत करना, और इस व्रत करने को ही गांधी जी ने इतना मुद्दा बना दिया, इसको इतने बड़ी पॉलिटिकल एक्टिविटी खड़े करने का मुद्दा बना दिया, ये गांधी जी का ही जीनियस है। ठीक है, तो समय आने पर व्रत करना और फिर उसको जो है वो मास मूवमेंट में फिर से पॉलिटिकल एक्टिविटीज को बढ़ोतरी देना, यही गांधी जी का एजेंडा था। किसके पीछे? व्रत करने के पीछे। गवर्नमेंट्स हाई हैंडेडनेस वाज एक्सपोज्ड। ठीक है, गवर्नमेंट जो है वो किसी गांधी जी के आगे झुकने से जो उन्होंने मना कर दिया, ये जनता को पता चल गया। Gandhi got the better of his opponents and refuse to oblige by dying. ठीक है, गांधी जी ने बोला कि मैं अपने तन को खत्म करके अपनी राष्ट्रीयता के ऊपर जो है वो कलंक नहीं लगाना चाहता, मेरे जान, मेरे शरीर में अभी जान है, मैं अभी अपने देश की और सेवा करूंगा, मैं नहीं मरूंगा। गांधी जी ने मना कर दिया, ठीक है। तो यहां पर देखिए, गांधी जी ने मूवमेंट शुरुआत किया था अंग्रेजों पर प्रेशर डालने से, फिर अंग्रेजों ने बोला कि मर जाओ तुम, और फिर गांधी, गांधी जी ने जब अंग्रेजों का ये रवैया देखा कि वो तो मेरी बात मान ही नहीं रहे हैं, तो गांधी जी ने इस चीज का भी फिर से यूज किया जनता को जागृत करने में। So Gandhi ji was prepared for both of, कि या तो अंग्रेजी सरकार मान जाए और अगर अंग्रेजी सरकार मरने देती है मुझे, ठीक है, तो मैं उस चीज का इस्तेमाल करके जनता को जागृत करूं, ठीक है। तो आज हमने समझा पूरा का पूरा quit India movement. Quit India movement के तीन फेज हमने की, सम, हमने समझने की कोशिश करी, ठीक है, और उससे जुड़े हुए सारे एस्पेक्ट्स को आज हमने पढ़ा। इसी कंटिन्यूटी में आगे चलते हुए सी राजगोपालाचारी फॉर्मूला, आईएनए कैसे बनी, ठीक है, और फिर उसके बाद वेवल प्लान क्या है, वो अगले आने वाले टॉपिक में मैं पढ़ाऊंगा। पिछले टॉपिक में हमने इंडिविजुअल सत्याग्रह, अगस्त ऑफर और क्रिप्स इंडिया मिशन पढ़ा था। तो इन सारे टॉपिक्स को पढ़ते जाइए लगातार। पिछले टॉपिक्स अगर आपने नहीं देखे हैं, नहीं पढ़े हैं, तो मैं एक बार फिर से बोलता हूं आपको, इसी वीडियो के नीचे जो पिन्ड कमेंट है ना, उसमें सबसे आखिरी में आपको मिल जाएगा मेरी पूरी की पूरी प्लेलिस्ट का लिंक। सभी सेशंस को देखिए, समय निकालिए, निहत्थे मत बैठा कीजिए, कॉपी पेन लेकर बैठा कीजिए, नोट्स बनाइए, बहुत जरूरी है। प्लस जो सवाल मैं पूछता रहता हूं उनके जवाब दीजिए। उसके अलावा ये सेशन आपको कैसा लगा फीडबैक प्रोवाइड कीजिए मुझे कमेंट के माध्यम से, ठीक है। अगर आपको पढ़ने में मजा आ रहा है, कौन सा टॉपिक आप पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, तो मुझे आप कमेंट के माध्यम से बताइए, मैं उस टॉपिक को आपको पढ़ाऊंगा। अदरवाइज मैं अपने एंड से अपनी तरफ से तो पूरा जो है वो सभी टॉपिक्स को टच करने की कोशिश तो कर ही रहा हूं, ठीक है। सो आज के सेशन को मैं यहाँ कंक्लूड करता हूं। आज हमने पढ़ा quit india movement, ठीक है, लगभग पूरा नहीं पढ़ा लेकिन काफी ब्रॉड ब्रॉड चीजों को कवर किया। आगे आने वाले सेशन में हम आईएनए पढ़ेंगे, वेवल प्लान देखेंगे, सी राजगोपालाचारी फॉर्मूला क्या है, उन सब चीजों को समझेंगे। फिर उसके बाद हम भारत को आजाद भी करवाएंगे, पार्टीशन भी देखेंगे क्या है, ठीक है। सो आज के सेशन को यहाँ खत्म करता हूं मैं। अगर आप सीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस एक, उस लिंक के माध्यम से आप studyiq की लर्निंग एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए, पूरा का पूरा प्रोग्राम अवेलेबल है, make sure you check that out, ठीक है। सो आज के सेशन को मैं यहाँ खत्म करता हूं। मेरा नाम है विशाल चौहान, मैं मिलूंगा आपसे अगले सेशन में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा और रिवीजन करते रहिए, ध्यान रखिए रिवीजन की cycles, right. So take care.